हेलो my dear students, मेरा नाम है सुखदेव चौधरी और आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं DCM 16/48, यानी जो सोलहवीं डीटीएस है, ठीक है ना, सोलहवीं जो DCM है उसका अपन यहाँ पे वीडियो सॉल्यूशन करने जा रहे हैं अभी, ठीक है ना। तो फिजिक्स की ये सिक्स्थ है और इसके अंदर जो टॉपिक्स मैंने इंक्लूड किए हैं वो है Gravitation एंड SHM। तो कुल मिलाकर के 60 क्वेश्चन रहेंगे। स्टार्टिंग के जो 28 क्वेश्चन है, 28 क्वेश्चन है वो Gravitation के हैं और उसके बाद में आगे की जो 32 क्वेश्चन है, 32 क्वेश्चन है वो SHM के हैं भी, ठीक है ना। तो देख सकते हैं बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 1 से अपन स्टार्ट करते हैं। बड़े शानदार क्वेश्चन है और NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर अपन बात करें तो NEET के अकॉर्डिंग बिल्कुल एकदम पेपर सेट किया गया है। क्वेश्चन है न तो बहुत ज़्यादा ईजी है और न बहुत ज़्यादा टफ है, ठीक है ना। जैसे क्वेश्चन NEET में आते हैं उन बातों को ध्यान में रख करके पेपर है उसको डिजाइन किया गया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों का पेपर बहुत अच्छा होगा। वीडियो सॉल्यूशन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 60 तक। तो अपन बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 की बात करते हैं। तो देखो ध्यान से पहला क्वेश्चन क्या करें, the weight of an object at the equator is the same as its weight at height h above the pole. If omega is the rotational speed of earth then what is the value of h. तो बात सुनना भी ये कह रहा है कि मतलब एक तो इक्वेटर पे जो वेट है वो, और एक ध्यान से देखना देखो h height पर वेट है वो क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो अपन ऐसे लिख सकते हैं कि weight on equator equals to क्या हो जाएगा आपके पास में, वेट एट हाइट एच। तो इक्वेटर पर अपन क्या बोल सकते हैं, एम इंटू क्या हो जाएगा आपके पास है, जी इक्वेटर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपके पास, एम इंटू क्या हो जाएगा आपके पास है, जी एच आ जाएगा अभी, ठीक है। इसके बाद में अपन लिख सकते हैं जी इक्वेटर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपके पास है, जी एच, राइट। अब इक्वेटर पर अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, ये देखो आपके पास है G minus omega square R, ये फॉर्मूला आपको ध्यान में होगा अभी, इक्वल्स टू एच हाइट पर क्या होता है भाई, G into one minus two H upon R हो जाएगा अभी। अब यहां से अपन जी को कॉमन ले लेते हैं तो क्या बन जाएगा आपके पास, one minus omega square R upon G equals to क्या हो जाएगा आपके पास है, G into one minus two H divided by R हो जाएगा अभी। तो यहाँ पर अपन एक काम करते हैं, जी से अपन जी को कैंसिल आउट कर देते हैं, ये जो जी है इससे अपन जी को कैंसिल आउट कर देते हैं, 1 से 1 कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास में क्या बन जाएगा, two H by R equals to omega square R upon G. तो यहाँ से आपके पास में जो एच है तो एच बराबर क्या हो जाएगा, omega square R square divided by two G. ये आपके पास एच की वैल्यू आ जाएगी भी। तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, omega square R square upon two G. तो आपका यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा अभी। समझ गए बात आप। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ध्यान से, अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं।
यह है क्वेश्चन नंबर आपका टू, ठीक है। अब देखना ऐसे देखो क्या करें। A particle is allowed to perform SHM in a tunnel along the diameter of earth, mass इसका एम है, रेडियस इसकी आर है, the time period of SHM of particle is, ठीक है ना। तो अपने को क्या करना है अभी, टाइम पीरियड वो कैलकुलेट करना है अभी। तो देखना ऐसे देखो, सबसे पहली बात है कि ये अपने पास अर्थ होगी, इसके बाद में इसके अंदर अपन क्या करते हैं, इस प्रकार से कोई भी एक डायमीटर के अलोंग अपन एक टनल बना देते हैं, ठीक है। और इसके अंदर अपन क्या करते हैं, कोई भी एम मास का पार्टिकल है उसको अपन रिलीज कर देते हैं। सबसे पहले ये इसका सेंटर हो गया। अब इसके सेंटर पे ध्यान से देखना, देखो यहाँ पर x बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, तो यहाँ पर आपके पास e बराबर भी क्या हो जाएगा, जीरो, तो यहाँ पे फोर्स भी क्या बन जाएगा अभी, जीरो बन जाएगा। और फोर्स अगर जीरो बन जाएगा तो इसको अपन बोल सकते हैं इसकी मीन पोजीशन, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से अपन क्या करते हैं, एक्स डिस्टेंस पर आते हैं, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर मैंने कोई भी पार्टिकल रख दिया, इस पार्टिकल का मास कितना हो जाएगा आपके पास, एम हो जाएगा अभी, ठीक है ना। तो अब इस पार्टिकल पर फोर्स लगता है इस प्रकार से इधर की तरफ, तो ये कितना फोर्स हो जाएगा, एफ की वैल्यू मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा आपके पास, एम इंटू, ये आपके पास ईजी हो जाएगा, एम इंटू आपका जो ईजी, इस ईजी को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, G M X upon R cube. कोई भी जो सॉलिड स्फीयर है इसके इनसाइड पॉइंट्स पर जो इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है वो ये होता है अभी। इसके आगे अपन चाहें तो माइनस का साइन भी लगा सकते हैं। माइनस का साइन अपन क्यों लगा रहे हैं अभी, क्योंकि यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट है वो तो इस प्रकार से दूर की तरफ हो जाएगा और फोर्स है वो सेंटर की तरफ हो जाएगा। तो इसके बाद में फर्दर इसको अपन क्या लिख सकते हैं अभी, माइनस का G capital M small M divided by ये आपके पास आर क्यूब इंटू क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। और इसके बाद इसको अपन लिख सकते हैं F equal to minus K X के बराबर कर देते हैं। ये एस एस एम की एक जनरल इक्वेशन है, ये एस एस एम में जो रिस्टोरिंग फोर्स है इसको अपन लिख सकते हैं F equal to minus K X. तो यहाँ से आपके पास है जो के है उस के की वैल्यू आ जाएगी आपके पास में कितने, G capital M small M divided by R cube आ जाएगा अभी, ठीक है। फिर अपन जानते हैं कि टी इक्वल टू क्या होता है, two pi root of M divided by K. तो इसको अपन लिख सकते हैं two pi root of M और के को अपन क्या लिख सकते हैं, के को अपन लिख सकते हैं G capital M small M divided by R cube हो जाएगा अभी। यहाँ पर इस एम से अपन इस एम को कैंसिल आउट कर देंगे तो आपके पास में क्या बन जाएगा, T equal to two pi root of R cube को अपन क्या लिख देंगे, आर क्यूब, और जी एम को अपन क्या लिख सकते हैं, जी इंटू ये आपके पास आर स्क्वायर आ जाएगा अभी। तो इक्वल टू क्या बन जाएगा, two pi root of R divided by G. ये आपके पास टाइम पीरियड का फॉर्मूला आ जाएगा, तो two pi root of R by G, यानी आपका थर्ड ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। अब यहाँ पर two pi root of R by G, इन सब की वैल्यू अगर अपन यहाँ पे पुट करते हैं तो अपने पास में वैल्यू आ जाएगी 84.6 मिनट्स, चौरासी पॉइंट छह मिनट। यानी अर्थ के डायमीटर के अलोंग कोई टनल बना करके, कोई केविटी बना करके उसके अंदर पार्टिकल को रिलीज करते हैं तो उसका टाइम पीरियड ऑफ SHM होता है 84.6 मिनट होता है अभी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में नेक्स्ट अपन देखो ध्यान से अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका 3, देखो ध्यान से, ये कह रहा है कि planet revolves around the sun in elliptical orbit, the areal velocity dA by dt of the planet is 4 into 10 to the power 16 meter square second. The least distance between the planet and the sun is 2 into 10 to the power 12 meter. Uh, then the maximum velocity, maximum speed of the planet in kilometer per second is. भैया ध्यान से देखना, देखो आपके पास जो एरियल वेलोसिटी होती है इसको अपन बोल सकते हैं dA upon dt, इसको अपन बोल सकते हैं AV equals to, इसका फॉर्मूला होता है हाफ आर इंटू we. अब यहाँ पर लीस्ट डिस्टेंस, तो आर है वो क्या बन जाएगा आपके पास मिनिमम, तो यहाँ पर वी क्या बन जाएगा आपके पास मैक्सिमम बन जाएगा अभी, ठीक है। अब ध्यान से देखना तो एरियल वेलोसिटी वो कितना देगा आपके पास टू इंटू कितना देगा, ये हो जाएगा आपके पास four into ten to the power sixteen आ जाएगा, तो इसको अपन लिख सकते हैं equal to four into ten to the power sixteen equal to half R क्या हो जाएगा आपके पास में बताऊं two into ten to the power twelve into क्या हो जाएगा आपके पास में वी मैक्स हो जाएगा अभी। तो यहां से अपन क्या कर सकते हैं, इस टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर देंगे, ten to the power twelve इधर करके माइनस का ट्वेल्व बन जाएगा, तो यहां से आपके पास में वी मैक्स इक्वल टू कितना देगा आपके पास में four into ten to the power four metre per second, या इसको अपन बोल सकते हैं forty into ten to the power three metre per second, या ये बन जाएगा आपके पास में फोर्टी किलोमीटर पर सेकेंड हो जाएगा अभी। तो किलोमीटर पर सेकेंड में आंसर क्या देगा आपके पास में फोर्टी, तो थर्ड ऑप्शन आपका इसके अंदर करेक्ट आ जाएगा अभी। तो एरियल वेलोसिटी का ये फॉर्मूला होता है हाफ आर इंटू we, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं अभी। ओके, चलिए बच्चों नेक्स्ट आगे चलते हैं अपन उसके बाद में। नेक्स्ट देखिएगा, इसके बाद में देखिएगा नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर।
क्या कर रहा है, if earth is suppose to be a sphere of radius r, if G thirty is the value of acceleration due to gravity at latitude of thirty degree and G at the equator, ठीक है ना, at the equator, the value of G minus G thirty is. तो सबसे पहले ध्यान से देखना, देखो ये जो जी है ये कहां पर हो जाएगा अभी, इक्वेटर पर हो जाएगा। तो एक बार अपन जो पोल्स है उन पोल्स पे जी की वैल्यू कंसीडर कर लेते हैं। तो मान के चलिएगा जो पोल्स है वहां पे जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी भी, जी नॉट हो जाएगी। क्या बन जाएगी, जी नॉट हो जाएगी। तो अपन बात करते हैं let acceleration due to gravity at poles equals to G naught. अब इसके बाद में सबसे पहले अपन बात करते हैं एट इक्वेटर। इक्वेटर पे क्या बन जाएगा अभी, G E equals to G naught minus omega square R होता है, और क्वेश्चन में इसको क्या बोला जा रहा है, जी बोला जा रहा है। और फिर उसके बाद में अपन बात करते हैं एट लेमडा इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री। तो जी लेमडा का फॉर्मूला क्या होता है अभी, G lambda equals to G naught minus omega square R cos square lambda. तो ये बन जाएगा आपके पास में, ध्यान से देखता तो लेमडा को अपन क्या पुट कर देंगे thirty, G thirty equals to G naught minus क्या देगा आपके पास omega square R cos thirty कितना होता है root three by two, square कितना देगा आपके पास में थ्री बाई फोर, ये आपके पास में थ्री बाई फोर आ जाएगा अभी। अब इसके बाद अपन एक काम करते हैं अभी जी माइनस जी थर्टी करते हैं अभी, G minus G thirty equals to, तो जी तो क्या बन जाएगा आपके पास में, तो G naught minus omega square R, तो जी नॉट माइनस क्या देगा आपके पास omega square R minus G thirty की वैल्यू कितना देगा आपके पास है जी नॉट माइनस कितना देगा आपके पास है three omega square R divided by four आ जाएगा अभी। और अगर इसको अपन सोल्व करते हैं तो क्या बन जाएगा आपके पास है G minus G thirty equals to G naught से जी नॉट कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस माइनस ये प्लस बन जाएगा, तो माइनस क्या हो जाएगा आपके पास omega square R divided by four हो जाएगा। और यदि इसका अपन क्या कर देते हैं इस प्रकार से मॉडुलस, तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा आपके पास में प्लस बन जाएगा, क्योंकि मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा प्लस में लेते हैं। तो omega square R by four, यानी इस स्थिति में फर्स्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ध्यान से, कई बार क्या करते हैं अपन, कई बार यहाँ पे जो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है जी एट द इक्वेटर, ठीक है ना, तो कई बार अपन इसको बोल देते हैं कि जी लेमडा बराबर G minus omega square R cos square lambda, इसको कई बार इक्वेटर पर मान करके अपन सोल्व कर देते हैं। तो इस स्थिति में अपना जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, गलत आएगा अभी, ठीक है ना। यहाँ पर G lambda equals to G, ये पोल्स पे होता है अभी, पोल्स पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का फॉर्मूला होता है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट अपन तो नेक्स्ट देखिएगा, देखो बच्चों इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर फाइव आ चुका है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की अपन बात करते हैं, देखो ध्यान से, ये कह रहे the value of g at a particular point is 9.8 metre per second square. Suppose the earth suddenly shrinks uniformly to half its present size without losing any mass, the value of g at the same point, assuming that the distance of the point from the center of earth does not shrink, will now be. भैया सीधी सी बात यह कि ये मान के चलेगा अपने पास में इस प्रकार से अर्थ है, ठीक है, और ये मान के चलेगा अर्थ है, और अपन बात करते हैं इस अर्थ की सरफेस पर, यहां पर अगर अपन बात करते हैं तो यहां पर आपके पास में ध्यान से देखना, देखो g इक्वल्स टू क्या बन जाएगा, G M divided by R square equals to क्या हो जाएगा, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये वाली जो डिस्टेंस है ये आर हो जाएगी डिस्टेंस, और इसका जो मास है वो कितना देगा, एम हो जाएगा अभी, ठीक है। अब दूसरे केस में क्या करता हूं, ध्यान से देखना, देखो मैं दूसरे केस में ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को तो मैं यहीं पे रखता हूं, ये वाला जो आपका पॉइंट है ये तो यहीं का यहीं पे है, बट जो अर्थ है वो क्या हो जाती है, इस प्रकार से श्रिंक हो जाती है, ठीक है ना। अर्थ को क्या कर देता हूँ, इस प्रकार से मैं श्रिंक कर देता हूँ भाई, और अर्थ है वो श्रिंक होकर के इसकी रेडियस कितनी हो जाती है, आर बाई टू हो जाती है। तो इसकी जो रेडियस है वो कितनी हो जाती है, आर बाई टू। बट ये वाली जो डिस्टेंस है यहां से लेकर के यहां तक की जो डिस्टेंस है ये तो क्या बन जाएगी भी, ये तो मान के चलेगा आर की आर ही रहती है, ठीक है ना। तो इस पॉइंट पर और इसका जो मास है वो कितना रहता है, एम का एम ही रहता है। तो यहाँ पर इस पॉइंट पर जो जी है उसको अपन बोल सकते हैं जी डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा, जी, मास वही रहता है, और इस पॉइंट की जो डिस्टेंस है ये आर की आर ही रहती है। तो जी डैश की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, जी के बराबर, और जी कितना हो जाएगा, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है ना। तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है, क्योंकि न तो मास चेंज हो रहा है, नहीं उस पॉइंट की सेंटर से डिस्टेंस चेंज हो रही है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा बच्चों। ओके, इसके बाद नेक्स्ट आगे चलते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन से अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखो ध्यान से, The mass and diameter of a planet are twice those of Earth. The period of oscillation on this planet of a pendulum, which is a second pendulum on Earth, will be. तो बात सुनना भी, देखो अपन जानते हैं कि G इक्वल्स टू क्या होता है आपके पास है G M upon R square. तो यहां से आपके पास है G directly proportional to M upon R square. अब अपन बात करते हैं, ध्यान से देखना, देखो प्लेनेट पर तो G P equals to G E into mass भी कितना देगा टू टाइम्स और रेडियस भी कितना देगा टू टाइम्स, तो टू का स्क्वायर कर देंगे अपन, तो क्या बन जाएगा आपके पास है जी ई डिवाइडेड बाई फोर हो जाएगा अभी, जी ई डिवाइडेड बाई फोर। तो जी पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा G E divided by sorry two आ जाएगा, जी ई डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा क्योंकि टू आ गया ये, ठीक है। इसके बाद में सुनो भाई, अपन जानते हैं कि टी इक्वल्स टू कितना होता है two pi root of L by G. तो यहां से आपके पास है T directly proportional to one upon root of G, तो अपन लिख सकते हैं T dash upon T equals to ये बन जाएगा आपके पास है जी अपॉन जी डैश, ठीक है। तो क्या बन जाएगा आपके पास में, या इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं टी एट प्लेनेट, तो ये हो जाएगा आपके पास है T at planet upon T at earth equals to root of, इसको अपन बोलेंगे जीपी, इसको अपन जीई बोल देंगे। तो यहां से अपने पास में दोनों से टीपी अपने को कैलकुलेट करना है। सेकंड्स पेंडुलम में इसका टाइम पीरियड कितना होता है अभी दो सेकंड होता है, इसका time period T equals to क्या बनता है दो सेकंड होता है अभी, equals to root of GE को अपन लिख देंगे जीई और जीपी को क्या लिख देंगे अपन जीई डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा। अभी जीई से जीई कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहां से आपके पास जो टीपी है वो हो जाएगा आपके पास टू रूट टू सेकेंड। तो टू रूट टू सेकेंड यानी सेकेंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि जो सेकेंड पेंडुलम है उसका टाइम पीरियड कितना होता है अभी टू सेकेंड होता है, कितना होता है टू सेकेंड। ओके, चलिए इसके बाद नेक्स्ट अपन चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देवदान से ये रहा, ये कह रहा है कि assume that the earth is a sphere of radius R with uniform density, the distance from its center at which the acceleration due to gravity is equals to g by three. भाई सिंपल सी बात है कि जो g होता है G in equal to क्या फॉर्मूला होता है इसका, अंदर का होता है आपके पास है G M X upon R cube equal to क्या हो जाएगा आपके पास है वन बाई थ्री ऑफ जी। तो वन बाई थ्री को वन बाई थ्री लिख देंगे, जी कहाँ पर होता है सरफेस पर, तो सरफेस पर अपन बोल सकते हैं G M upon R square. तो यहाँ पर जी एम से अपन क्या करेंगे, जी एम को कैंसिल आउट कर देंगे, आर क्यूब से इसको अपन कैंसिल आउट कर देंगे, आर आ जाएगा। तो यहाँ से आपके पास एक्स इक्वल टू क्या बन जाएगा, आर बाई थ्री बन जाएगा अभी। तो आर बाई थ्री यानी फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। सिंपल एकदम बिल्कुल फॉर्मूला बेसिस क्वेश्चन है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है ध्यान से देखना, देखो ये कह रहा है कि what is the magnitude of gravitational force F on the particle due to the rod. तो इस रोड के कारण अपने को क्या करना है, इस पार्टिकल पर फोर्स कैलकुलेट करना है अभी। तो सबसे पहले ध्यान से देखना, देखो यहां पर ये अपने पास में कोई रोड है, ये अपने पास में कोई रोड है इस प्रकार से, यहाँ पर बना लेते हैं अपन, ये कोई रोड है, इस रोड का जो मास है वो कितना है अभी एम है, लेंथ कितनी हो जाएगी एल हो जाएगी। अब यहाँ से इस प्रकार से कितने डिस्टेंस पर भाई, डी डिस्टेंस पर कोई भी आपके पास एम पार्टिकल रखा हुआ है, इसका मास कितना हो जाएगा एम हो जाएगा। अब अगर दोनों यहाँ पर पॉइंट मास होते तो पॉइंट मासेस के लिए अपन क्या कर सकते थे, न्यूटन्स फॉर्मूला लगा सकते थे, G M one M two upon R square F equal to. But यहाँ पर ये तो अपने पास में पॉइंट मास है, बट ये तो पॉइंट मास नहीं, ये तो एक रोड है, तो रोड को अपन पॉइंट मास नहीं मान सकते, बट इस रोड को अपन कई सारे एलिमेंट से मिलकर के बना मान सकते हैं, और हर एक एलिमेंट है वो एक पॉइंट मास की तरह ट्रीट करता है, अभी पॉइंट मास की तरह बिहेव करता है, ठीक है ना। तो देखना ऐसे देखो, इसका अपन क्या कर देते हैं, यहां से इस प्रकार से एक्स डिस्टेंस पर अपने एक एलिमेंट बना देते हैं, एक एलिमेंट बना दिया, और ये जो एलिमेंट इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी डीएक्स हो जाएगी, कितनी हो जाएगी डीएक्स। अब अपन ये देख सकते हैं कि जो रोड है इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी एल, तो एल एल लेंथ का मास कितना हो जाएगा एम, तो यूनिट लेंथ का मास क्या बन जाएगा बेटा एम बाई एल, एलिमेंट की लेंथ कितनी हो जाएगी आपके पास है डीएक्स, तो डीएक्स लेंथ का मास क्या बन जाएगा एम बाई एल इंटू क्या जाएगा डीएक्स, और इसको अपन क्या बोल सकते हैं डीएम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं डीएम बोल सकते हैं। तो यहाँ से अपने पास एलिमेंट का जो मास है वो कितना देगा DM equal to M by L into D X. अब इस एलिमेंट की वजह से इस पार्टिकल पर कितना फोर्स लग रहा है डीएफ लग रहा है, तो इस फोर्स को अपन क्या बोल सकते हैं DF, DF is the force on mass M due to element. तो डीएफ इक्वल टू क्या हो जाएगा आपके पास है G into M into mass of element DM upon दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी एक्स हो जाएगी, तो इसको अपन बोलेंगे एक्स स्क्वायर बोल देंगे भी। तो यहाँ से अपने पास में क्या बन जाएगा अभी इसको अपन बोलेंगे G into M into D M को अपन क्या बोलेंगे अभी, एम बाई एल इंटू क्या देगा डी एक्स अपॉन क्या देगा एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से इसको अपन क्या लिख सकते हैं, G capital M small M divided by L, और यह देगा आपके पास है D X upon X square. ये तो देगा किसकी वजह से भी, एलिमेंट की वजह से फोर्स आ गया, इस एलिमेंट की वजह से। अब अपन बात करते हैं कि इस पॉइंट मास से यहाँ से, यहाँ से जो एलिमेंट है उसकी डिस्टेंस को अपन एक्स ले रहे हैं। तो यहाँ से अगर अपन यहाँ की डिस्टेंस देखते हैं तो इस वाले सिरे की जो डिस्टेंस है वो एक्स बराबर क्या हो जाएगी, डी हो जाएगी। और यहाँ से इस वाले सिरे की अगर अपन डिस्टेंस देखते हैं तो इसके लिए x बराबर क्या देगा आपके पास, L प्लस डी बन जाएगा अभी। तो यहाँ पे ये जो रोड है वो x बराबर d से लेके x बराबर L प्लस डी तक फैली हुई है। तो इस फोर्स का अपन क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे x इक्वल टू डी से x equal to L plus D तक, ठीक है। तो अब अगर अपने को f कैलकुलेट करना है तो इसके लिए आपको df का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा बेटा। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, G capital M small m divided by L, और इसको अपन क्या बोलेंगे, dx upon x square, और लिमिट्स अपन पुट कर देंगे, कहाँ से कहाँ तक बताओ, d से लेकर के एल प्लस डी तक, तो d से लेकर के एल प्लस डी तक कर देंगे। तो ये बन जाएगा आपके पास है G capital M small m divided by L आ जाएगा। और यहाँ पर आपके पास है जो वन बाई एक्स स्क्वायर है, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन बाई एक्स होता है, और माइनस वन बाई एक्स होता है तो माइनस का साइन तो मैं छोड़ दूंगा और लिमिट्स को मैं इंटरचेंज कर दूंगा। तो माइनस वन बाई एक्स को तो अपन क्या लिख देंगे, प्लस वन बाई एक्स लिख देंगे, और लिमिट्स क्या बन जाएगी आपके पास डी से लेकर के एल प्लस डी तक हो जाएगा अभी। तो फिर उसके बाद फर्दर क्या बन जाएगा देखो बेटा, G capital M small m divided by L, और इसके बाद x की जगह एक बार अपन पुट कर देंगे एल प्लस डी माइनस क्या देगा आपके पास वन बाई एक्स की जगह अपन पुट कर देंगे डी पुट कर देंगे। तो ये बन जाएगा आपके पास है G capital M small m divided by L, और नीचे एल सी एम में क्या बन जाएगा, एल सी एम बन जाएगा आपके पास डी इंटू क्या देगा आपके पास L plus D, L plus D से अपन डिवाइड कर देंगे तो अपने पास में क्या देगा डी, और इसके बाद माइनस क्या देगा आपके पास एल, और इसके बाद में क्या बन जाएगा अभी, लिमिट्स अपन ने इंटरचेंज नहीं की ना यहाँ पे, लिमिट्स अपने को यहाँ पर इंटरचेंज करनी होगी भी। तो ये तो आपके पास में क्या बन जाएगा डी प्लस क्या देगा एल, और यहाँ पर ये अपने पास एल ही होगा अभी, एल, ये d x upon x square था अभी, ठीक है। तो यहाँ पर भी अपने को पूरा का पूरा चेंज करना पड़ेगा फिर। तो इक्वल्स टू क्या बन जाएगा अभी, G capital M small m divided by L, ये बन जाएगा आपके पास वन बाई एल, और इसके बाद माइनस वन बाई क्या देगा आपके पास डी प्लस एल, तो ये बन जाएगा G capital M small m divided by L. इसके बाद ध्यान से देखना, देखो एलसीएम ले लूंगा तो एलसीएम क्या बन जाएगा आपके पास, एल इंटू क्या देगा आपके पास डी प्लस एल। ये वन बाई एल नहीं होगा भाई, ये वन बाई, ये उल्टा किया ना, डी है, ये डी, ये डी है भाई, इसको अपन बोल देंगे डी बोल देंगे, ये डी है। तो यहाँ पर ये भी अपने पास में क्या बन जाएगा, डी बन जाएगा। तो इसको भी अपन क्या बोल देंगे, इसको अपन डी बोल देंगे, डी, और ये बन जाएगा आपके पास डी प्लस एल। अब D into D plus L, इसको डी से डिवाइड कर देंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा आपके पास डी प्लस एल, और इसके बाद माइनस क्या हो जाएगा आपके पास डी। तो यहाँ पर डी से अपन किस क्या करेंगे भी, डी से अपन डी को कैंसिल आउट कर देंगे, तो ऊपर एल आ जाएगा तो एल से अपन एल को कैंसिल आउट कर देंगे। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, G capital M small m divided by D into D plus L, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद में ध्यान से ये फोर्स बन चुका है, तो एफ इक्वल टू क्या बन जाएगा, G capital M small m divided by D into D plus L, ठीक है। तो देखते हैं अपन कौन सा क्वेश्चन सही हो रहा है इसके अंदर। देखो ये अपन ने आंसर निकाला है, तो इसके बाद देखना ध्यान से, देखो ये वाला क्वेश्चन अपना सही हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन इसके अंदर सही जा रहा है देवदान से, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही जा रहा है, देखो यही तो हो गया, G capital M small m upon D into क्या हो जाएगा आपके पास L plus D, second option इसके अंदर करेक्ट चला जाएगा अभी। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है अभी। तो चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। देखिएगा ध्यान से, देखो देखो ये वाला क्वेश्चन है, gravitational potential varies along x axis as shown in figure, plot E versus x graph corresponding to Vx graph। तो यहाँ पर जो है ये अपने पास में ग्राफ है, ए, देखना नेक्स्ट, देखो ध्यान से, यहाँ पर ये अपने पास में क्या हो जाएगा, इस प्रकार से जीरो से फोर हो रहा है, ये जीरो से टेन हो रहा है, और फिर उसके बाद में फोर से एट और एट से ट्वेल्व, इस प्रकार का ग्राफ है अभी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अपन नेक्स्ट। देखो इस प्रकार का ग्राफ था, ये v, ये x, ये हो गया अभी जीरो फोर एट ट्वेल्व, ये दस हो गया। अपन जानते हैं कि ई इक्वल टू क्या होता है आपके पास, माइनस का dv upon D x, या माइनस का v two minus v one upon x two minus x one. सबसे पहले अपन बात करते हैं x बराबर जीरो से लेकर के फोर तक, तो e बराबर क्या देगा, माइनस का v to कितना देगा आपके पास है, ten minus zero upon four minus zero, तो इसको अपन बोलेंगे माइनस का टू पॉइंट फाइव आ जाएगा अभी। फिर अपन बात करते हैं x बराबर फोर से लेकर के एट तक, तो यहाँ से आपके पास बताओ e बराबर कितना देगा अभी, माइनस का, भाई ये तो आपके पास टेन ही रहता है तो टेन माइनस टेन लिख देंगे, कांस्टेंट रहता है ना, तो अपॉन क्या देगा, एट माइनस फोर आ जाएगा, तो इसको अपन बोलेंगे जीरो बोल देंगे। और इसके बाद में अपन बोलेंगे x बराबर आठ से लेकर के बारह तक, तो e इक्वल टू क्या बन जाएगा, माइनस का, भाई ट्वेल्व पे वापस आपके पास में v क्या बन जाता है, जीरो बन जाता है, तो zero minus ten upon twelve minus eight, solve कर देंगे तो प्लस का आपके पास टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो अगर इसके कॉरस्पॉन्डिंग अपन ग्राफ बनाते हैं तो किस प्रकार का ग्राफ देवदान से आपको देखने को मिलेगा, इस प्रकार का ग्राफ बन जाएगा। ये तो आपके पास ई हो जाएगा, ये x हो गया, ये जीरो हो गया, ये आपके पास में क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ये आपके पास एट हो जाएगा, और ये आपके पास में क्या हो जाएगा, इस प्रकार से ट्वेल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले देवदान से जीरो से लेकर के फोर तक ये तो कितना हो जाएगा आपके पास है माइनस का, और फिर उसके बाद यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या देगा, जीरो बन जाएगा, ई जीरो आ जाएगा, ये जीरो आ गया, और फिर यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या बन जाएगा, इस प्रकार से प्लस का देगा, अभी क्या हो जाएगा, प्लस का देगा। तो इस प्रकार का आपको ग्राफ देखने को मिलेगा। तो कौन सा ग्राफ यहाँ पे दो से फिट बैठ रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखना ध्यान से देखो, ये अपन ने इसको बाकायदा सोल्व कर दिया पूरा कंप्लीट। तो देखते हैं अपन कौन सा ग्राफ इसके अंदर सही जाएगा। देखो इस स्थिति में कौन सा ग्राफ सही जा रहा है, अभी आपका फोर्थ ऑप्शन है वो बिल्कुल एकदम करेक्ट जा रहा है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। अभी आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट अपन अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन क्या कह रहा है। देखो यह कह रहा है an artificial satellite is moving in a circular orbit around the earth with a speed equals to one third the magnitude of escape velocity from the earth, determine the height of the satellite above the earth surface. ठीक है भाई, तो देखो ध्यान से, आपको जो ऑर्बिटल वेलोसिटी है VO इक्वल्स टू क्या दे रखा है आपके पास में VE divided by three.
वीओ को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, जी एम बाई are का रूट। फॉर्मूला तो आपको ध्यान में होना ही चाहिए अभी। वन बाई थ्री का वन बाई थ्री बन जाएगा और वीई बराबर क्या होता है आपके पास है two G M by R का रूट आ जाएगा अभी। अब यहां पर अपन एक काम करते हैं, जी एम से अपन जी एम को कैंसिल आउट कर देंगे, दोनों तरफ से स्क्वायर कर देंगे, थ्री का स्क्वायर कितना देगा नाइन, तो यहां से आपके पास स्मॉल आर इक्वल टू कितना देगा nine R divided by two, और स्मॉल are को अपन लिख सकते हैं आर प्लस एच। तो यहां से आपके पास है जो एच है वो बन जाएगा nine R by two minus R equal to क्या बन जाएगा आपके पास है seven R by two. Second option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा भाई, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं फिर उसके बाद में नेक्स्ट अपन, तो नेक्स्ट देखो ध्यान से, अगला क्वेश्चन कह रहा है acceleration due to gravity on moon is one by six of the acceleration due to gravity on earth. If the ratio of the densities of earth rho E and rho M is कितना हो जाएगा five by three, then radius of moon in terms of R E each will be. देखो बेटा अपन जानते हैं कि g इक्वल टू क्या होता है आपके पास है four by three pi G R into rho. यहां से आपके पास है g directly proportional to R into rho आ जाएगा अभी, ओके। इसके बाद में अपन जानते हैं कि G M divided by G E equal to क्या हो जाएगा आपके पास R M rho M upon R E rho E. तो ध्यान से देखते हैं, देखो G M upon G E, G M को अपन क्या बोल सकते हैं अभी जी ई बाई सिक्स, तो ये आपके पास वन बाई सिक्स आ जाएगा। इसके बाद ध्यान से देखना, देखो R M upon R E, ये तो अपने को कैलकुलेट करना है, तो आर एम अपॉन क्या देगा आर ई। और इसके बाद ध्यान से देखना rho M upon rho E, rho E upon rho M कितना देगा फाइव बाई थ्री, तो ये बन जाएगा आपके पास थ्री बाई फाइव बन जाएगा अभी, थ्री बाई फाइव आ जाएगा। तो यहां से आपके पास ध्यान से देखना, देखो R M upon R E equal to five by eighteen आ जाएगा अभी, फाइव बाई एटीन। तो यहां से आपके पास जो आर एम है वो क्या देगा आपके पास है five by eighteen into R E, तो फाइव बाई एटीन इंटू क्या देगा आर ई। फर्स्ट ऑप्शन सीधा सीधा आपका यहाँ पे करेक्ट जा रहा है अभी। आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट अपन, तो नेक्स्ट ध्यान से देखना, देखो ये कह रहा है कि body of mass M is taken from the earth surface to the height equals to twice the radius of the earth the change in potential energy of body will be. बहुत सिंपल है अभी, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है, ध्यान से देखना, देखो delta U equals to M G H upon one plus H divided by R. तो एम जी एच को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, टू आर, ठीक है, और वन प्लस एच क्या देगा, two R divided by R, R से आर को कैंसिल आउट कर दो, तो ये देगा आपके पास two M G R divided by three, तो two by three M G R, third option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, चलिए इसके बाद नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं अपन। ये कह रहा है कि the escape velocity from earth is V S, a body is projected with velocity two V S, with what constant velocity it move in the interplanetary space, यानी इनफाइनाइट पर कितनी वेलोसिटी इसके पास में बचेगी। तो v इनफाइनाइट का फॉर्मूला होता है, ध्यान से देखना, देखो V E into root of N square minus one. तो वी ई का तो क्या देगा आपके पास में, वी ई एस्केप वेलोसिटी की कितनी गुणा भी दो गुणा, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, माइनस कितना देगा वन हो जाएगा। तो इसको अपन क्या बोलेंगे, root three into V E, ठीक है ना, root three into V E. Third option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, इसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये अगर from a solid sphere of mass m and radius r, a spherical portion of radius r by two is removed as shown in the figure. Taking gravitational potential V equals to 0 at r equals to infinite, the potential at the center of the cavity thus formed. तो बात सुना भी, ये जो कैविटी बन रही है इस कैविटी के सेंटर पर आपको पोटेंशियल कैलकुलेट करना है अभी, ठीक है। तो चलिए भाई देखते हैं, इसको अपन देखते हैं। देखिएगा, सबसे पहले ये अपने पास में एक स्फीयर है, इस स्फीयर में से इस प्रकार से मैंने एक स्फीयर है वो काट करके बाहर निकाल दिया है, ठीक है। ये वाला जो स्फीयर है, इस स्फीयर की जो रेडियस है वो कितना देगी आर, और इसका जो मास है वो कितना देगा आपके पास एम। ये आपने जो काट करके निकाला है इसकी जो रेडियस है वो कितना देगी आपके पास आर बाई टू, इसकी रेडियस कितना देगी भी आर बाई टू, और इसका जो मास है वो कितना देगा आपके पास एम बाई एट आ जाएगा अभी, ठीक है। तो यहाँ पर इस कैविटी के सेंटर पर यहाँ पर अपने को क्या करना है अभी पोटेंशियल कैलकुलेट करना है। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, ओ बोल सकते हैं, इसको अपन ओ डैश बोल देंगे। तो ओ पर, ओ डैश पर अपने को पोटेंशियल कैलकुलेट करना है, तो ओ डैश पर, ठीक है ना। तो अपन बात करते हैं, ध्यान से देखते हैं, तो वी ओ डैश, तो अपन लिख देंगे इस प्रकार से V O dash equal to. तो सबसे पहले आप ये देख लो कि इस ओ डैश पर काटने से पहले का पोटेंशियल क्या था भाई, काटने से पहले का पोटेंशियल लिख दो। तो ये अपने पास में एक सॉलिड स्फीयर है जिसका मास कितना एम, रेडियस कितनी आर है, तो इसका ये इनसाइड पॉइंट हो गया। तो इनसाइड पॉइंट पर पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, Minus G M upon two R cube three R square minus small R square, small R बराबर कितना हो जाएगा आर बाई टू, तो आर बाई टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपके पास आर स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा अभी, ठीक है ना। ये आ गया, ये तो हो जाएगा काटने से पहले का पोटेंशियल आ गया अभी। ओके, अब बात सुनना भी, यहां पर आपने एक पोर्शन है उसको पोर्शन को काट करके आपने बाहर निकाल दिया है, तो जिस भाग को आपने काट करके बाहर निकाला उस भाग का उस पॉइंट पर पोटेंशियल में कितना कंट्रीब्यूशन था, उस कंट्रीब्यूशन को अपन क्या कर देंगे, इसमें से माइनस कर देंगे। तो इसमें से अपन माइनस कर देंगे किसका पोटेंशियल बताओ, इस वाले पार्ट का खुद के सेंटर पर पोटेंशियल। तो ध्यान से देखना, तो एक तो आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, वी इन इक्वल टू क्या होता है आपके पास minus G M upon two R cube, ये होता है आपके पास थ्री आर स्क्वायर माइनस क्या होता है आपके पास स्मॉल आर स्क्वायर होता है। और अगर आपको वी सेंटर की बात करनी है तो ये होता है आपके पास माइनस का थ्री जी एम अपॉन ये आपके पास टू आर होता है, ठीक है। अब आपको तो ये देखना है कि ये आपके पास जो स्फेरिकल केविटी है, इस केविटी का खुद की सेंटर पे कितना हो जाएगा अभी, इतना हो जाएगा, तो अपन माइनस कर देंगे इसको, तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस का थ्री बाई टू का, तो थ्री बाई टू आ गया। इसके बाद है जी, इसका मास कितना हो जाएगा अभी एम बाई एट, ठीक है ना, और रेडियस कितना देगी आपके पास आर बाई टू आ जाएगी भी। यहाँ पे टू से अपन क्या करेंगे, टू को कैंसिल आउट कर देंगे, तो सोल्व कर देंगे तो आपके पास आ जाएगा माइनस का फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा ट्वेल्व माइनस वन कितना हो जाएगा ट्वेल्व माइनस वन इलेवन, तो माइनस क्या बन जाएगा आपके पास eleven G M by eight R, minus minus क्या हो जाएगा आपके पास प्लस, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास three G M divided by क्या देगा एट आर, तो क्या बन जाएगा आपके पास बताओ माइनस इलेवन प्लस थ्री तो माइनस एट आ जाएगा, तो minus eight G M by eight R, तो एट से एट को कैंसिल आउट कर दो, तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस का जी एम बाई आर. तो आंसर आ रहा है आपके पास माइनस का जी एम बाई आर आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर एक तो मैंने काटने से पहले उस पॉइंट पर पोटेंशियल कैलकुलेट कर दिया, एक जिस भाग को मैंने काट करके निकाला है, रिमूव किया है, उसका उस पॉइंट पर कितना पोटेंशियल आ रहा था उसका कंट्रीब्यूशन यहाँ पर मैंने माइनस कर दिया है, ठीक है भाई। चलिए देखते हैं कौन सा आंसर यहाँ पे आपका करेक्ट जा रहा है, तो देखते हैं अपन ध्यान से, तो minus G M by R second option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है ना, सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में अपन नेक्स्ट उदाहरण से क्या करा है। If the density of the planet is double that of the earth and the radius is 1.5 times that of the earth, the acceleration due to gravity on the planet is। बात सुनना भी, अपन जानते हैं कि g इक्वल टू क्या होता है आपके पास है four by three pi G R into rho, तो यहां से आपके पास है g directly proportional to R into क्या देगा आपके पास रो देगा। इसके बाद ध्यान से देखना, देखो G P upon G E equals to क्या देगा आपके पास, R P rho P R E rho E. अब बोलो क्या करें, if the density of the planet is double, radius कितना देगी, 1.5 टाइम्स हो जाएगी, तो रेडियस हो जाएगी आपके पास 1.5 टाइम्स ऑफ आर ई, तो ये देगा आपके पास 2 times of rho E upon क्या देगा, R E rho E R E rho E R E rho E, cancel out कर देंगे तो ये आपके पास में क्या देगा, 3 आ जाएगा। तो अपन बोल देंगे GP equals to 3 times of GE, ठीक है अभी। तो सेकंड ऑप्शन यहां पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन फिर अपन नेक्स्ट देखो ध्यान से क्या कह रहा है। ये कह रहा है a body is orbiting very close to the earth, ठीक है ना, वेरी क्लोज टू अर्थ, इसका मतलब हाइट को लगभग अपन जीरो लेके चलेंगे। With kinetic energy K E, the energy required to completely escape from it is. तो सुनो ध्यान से देखना, देखो भैया बात सीधी सी ये है, बहुत ही पास में मतलब ये क्या कर रही है अभी, ऑर्बिटिंग कर रही है। जैसे ये मान लो कि ये आपके पास इस प्रकार से अर्थ हो जाएगी और इस अर्थ के आसपास में मतलब बहुत पास में इस प्रकार से ये ऑर्बिटिंग कर रही है, यहाँ पर ये ऑर्बिटिंग कर रही है इस प्रकार से यूं। तो इसकी जो हाइट है उसको अपन क्या कर सकते हैं, नेग्लिजिबल मान सकते हैं, ठीक है। तो एक बात ये है, आपको ये बोला जा रहा है the energy required to completely escape from it is, तो इसको अपने को क्या करवाना है, एस्केप करवाना है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो कितनी होती है अभी, हाफ एम वी स्क्वायर, या इसको अपन बोल सकते हैं G capital M small M divided by, ये आपके पास टू आर हो जाएगा अभी, ठीक है ना, ये बात होगी। अब ये कह रहा है कि एनर्जी रिक्वायर्ड, कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी अभी, ये वाली जो डिस्टेंस है ये आपके पास स्मॉल आर है, इसका मास कितना देगा कैपिटल एम, इस मास कितना देगा स्मॉल एम, इसकी स्पीड है वो कितना देगी आपके पास वी हो जाएगी भी, ये काइनेटिक एनर्जी होगी। अब इसको एस्केप करवाना है, यानी इसको आपको इन्फिनिटी पर भेजना है, और इन्फिनिटी पर आपको पता है कि काइनेटिक एनर्जी भी जीरो, पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो, तो टोटल एनर्जी भी जीरो बन जाएगी भी। तो अपन बात कर सकते हैं, ध्यान से देखना, देखो at infinity kinetic energy plus potential energy equals to क्या देगा आपके पास है जीरो एट इनफाइनाइट। तो काइनेटिक एनर्जी है ये क्या करा अभी, then the energy required to complete the escape from it is. तो ध्यान से देखना, देखो इनफाइनाइट पे kinetic energy plus potential energy अपन जीरो कर देंगे, ठीक है। क्या कर दिया अपन इसके अंदर, काइनेटिक एनर्जी आपके पास है, ये आ गई। अब इसके बाद में अपन क्या करते हैं, इसकी बाइंडिंग एनर्जी अपन निकाल लेते हैं, बाइंडिंग एनर्जी। तो देखना ऐसे देखो, बाइंडिंग एनर्जी इक्वल टू क्या होता है आपके पास, minus of total energy, minus of total energy कितना होता है, माइनस का G capital M small M divided by two R होता है। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये देखो आपके पास है G capital M small M divided by two R, और इसको अपन किसके बराबर लिख देंगे भी, काइनेटिक एनर्जी के बराबर लिख देंगे। किसके बराबर लिख देंगे, काइनेटिक एनर्जी के बराबर। तो ध्यान से देखना, देखो G capital M small M divided by two R ये किसके बराबर हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी के बराबर हो जाएगा। तो बाइंडिंग एनर्जी वो किसके बराबर हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी के बराबर। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट चला जाएगा अभी। ओके, चलिए इसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, फिर अपन आगे बढ़ते हैं अपन, देखो ध्यान से अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन क्या करें। A body of mass m K G is falling from a point two R above the earth surface, its kinetic energy when it has fallen to a point r above the earth surface, r क्या radius of earth and mass of mass of earth, g gravitational constant हो जाएगा अभी। देखो ऐसा है, ये अर्थ है, तो इस अर्थ का ध्यान से देखना, देखो जो मास है वो कितना देगा आपके पास है, कैपिटल एम, रेडियस आर हो जाएगी। यहां से ध्यान से देखना, देखो कोई पार्टिकल गिरना स्टार्ट करता है, सबसे पहले यहाँ की बात करते हैं, यहाँ पर हाइट है वो एच बराबर कितने देगी भी टू आर, और जब ये यहाँ तक पहुंच जाता है, यहाँ पर आपके पास हाइट है वो किसके बराबर हो जाएगी, आर के बराबर। यहाँ से गिरना स्टार्ट करता है तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, जीरो, और यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, के ही हो जाएगी। तो अपन यहाँ पर लगा देते हैं conservation of mechanical energy law, Hindi में इसको अपन बोलते हैं यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण का नियम। यह कहता है कि किसी भी पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का टोटल है वो कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ पर एक बात तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, जीरो, और यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, minus G capital M small M upon R, R होती है डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर, तो आर बराबर क्या होता है, आर प्लस एच होता है। अपन जानते हैं कि स्मॉल are क्या होता है, आर प्लस एच होता है अभी। तो आर प्लस एच कर देंगे टू आर, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास थ्री आर इक्वल टू, यहां तक गिर चुका तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी कितने देगी आपके पास है के ई, पोटेंशियल एनर्जी कितने देगी minus G capital M small M divided by small R, R plus R क्या बन जाएगा आपके पास टू आर बन जाएगा।
तो यहाँ से अगर अपन सॉल्व करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी इक्वल्स टू क्या बनेगा आपके पास है, G capital M small m divided by six R. Solve कर देने पर आपके पास में ये आंसर आ जाएगा अभी। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर अपन फिर से टिक कर देंगे अभी। तो conservation of mechanical energy law यानी यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण का नियम यहाँ पर अपन अप्लाई कर देंगे बेटा। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि the change in the gravitational potential energy when a body of mass m is raised to a height nr above the surface of the earth, here r is the radius of the earth. तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है, तो अपन क्या लिख सकते हैं, डेल्टा यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, M G H upon one plus H divided by R. तो इसको अपन बोलेंगे एम जी एच को अपन क्या बोलेंगे N R divided by one plus क्या देगा आपके पास N R divided by R. तो आर से अपन आर को कैंसिल आउट कर देंगे, तो ये आपके पास में क्या देगा N upon N plus one और ये देगा आपके पास एम जी आर। तो एन अपॉन क्या देगा आपके पास N plus one M G R. First option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, पहले भी ऐसा फॉर्मूला अपन डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट देखो ध्यान से क्या कर रहा है, the escape velocity of body from earth surface is V E, the escape velocity from same body from a height equals to seven R from earth surface will be. Low ji VE बराबर क्या होता है आपके पास two G M divided by R, ये तो देगा सरफेस से। वीई डैश बराबर कितना होता है आपके पास two G M divided by small R, यहां से। तो इसको अपन बोलेंगे two G M divided by small R को अपन बोलेंगे आर प्लस एच। तो इसको अपन बोलेंगे two G M divided by eight R, और इसके बाद में इसको अपन क्या लिख सकते हैं अभी वीई डिवाइडेड बाई क्या देगा आपके पास रूट ऑफ एट। तो वीई को अपन बोलेंगे वीई, रूट एट को अपन क्या लिख देंगे टू रूट टू, तो VE divided by two root two, third option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। सिंपल है ना। आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट अपन ये कह रहा है कि in a certain region of space the gravitational field is given by E equals to minus k by r, where r is the distance and k is a constant. If the gravitational potential at r equals to r naught be v naught, then what is the expression of the gravitational potential V? देखो यहाँ पे सिंपली आपके पास E इक्वल्स टू क्या दे रखा है माइनस का k by r, E equals to क्या होता है आपके पास माइनस का dv upon d r, minus अपन माइनस को कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहाँ से आपके पास dv equals to क्या बन जाएगा अभी k by आर डी आर। और इसके बाद देखना ऐसे देखो दोनों तरफ से अपन इंटीग्रेशन कर देते हैं, तो आर इक्वल टू क्या देगा आपके पास are not पर वी कितना देगा वी नॉट देगा, आर इक्वल टू आर पर वी कितना देगा आपके पास वी हो जाएगा। डी वी का इंटीग्रेशन क्या कर देंगे वी, तो लिमिट्स पुट कर देंगे तो v माइनस we not बन जाएगा इक्वल टू के का क्या देगा के, वन बाई आर का इंटीग्रेशन क्या होता है आपको पता लॉग होता है, तो इसको अपन बोलेंगे लॉग और इसके बाद में आर और लिमिट्स अगर अपन पुट कर देंगे तो क्या देगा आपके पास are not से लेकर के आर, तो बराबर हो जाएगा आपके पास है K log R upon R naught और माइनस का we not उधर जाकर के प्लस का we we not बन जाएगा, तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं v equal to V naught plus K log R upon R naught. तो V naught K log R upon R naught यानी थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ट्वेंटी क्वेश्चन हो चुके हैं, आगे बढ़ते हैं इसके बाद में अपन नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कह रहा है कि an earth satellite of mass m revolve in a circular orbit at a height h from surface of the earth. R is the radius of earth and g is acceleration due to gravity at the surface of the earth. The velocity of satellite in orbit is given by, बहुत सिंपल फॉर्मूला है अभी देखो ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला था वी ओ इक्वल टू क्या था आपके पास है G M upon small R का रूट। इसके बाद में लिख सकते हैं G M upon small R को अपन लिख देंगे आर प्लस एच का रूट हो जाएगा। जी एम को अपन क्या लिख सकते हैं G into R square upon ये हो जाएगा आपके पास आर प्लस एच का रूट। आंसर आ चुका है, फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ गया। अपन जानते हैं कि जी इक्वल टू क्या होता है G M upon R square, तो कभी भी अगर मेरे को जी एम दिखे तो इसको मैं जी इंटू आर स्क्वायर से रिप्लेस कर सकता हूं, जैसा कि मैंने यहाँ पे किया है, ठीक है बेटा। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये क्वेश्चन, अपन ने बहुत इजीली इसको सोल्व कर दिया है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्या कह रहा है, a person can throw a ball up to a maximum height h from surface of earth and maximum height up to which he can throw a ball on a planet whose mass and radius are twice that of earth. देखो सीधी सी बात है कि अपन जानते हैं G equals to G M upon R square, G is directly proportional to M upon R square. अब बात सुना भी, प्लेनेट पर अगर अपन बात करते हैं तो जी पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपके पास है जी ई इंटू मास भी दुगुना रेडियस भी दुगुनी, दो का स्क्वायर कर दो तो ये आपके पास बन जाएगा जी ई डिवाइडेड बाय टू।
हाइट क्या होती है, H equals to U square upon two G होता है, मैकेनिक्स के अंदर अपन पढ़ते हैं। तो H inversely proportional to G, तो height on planet upon height on earth equals to G E upon क्या हो जाएगा आपके पास है जी पी। तो यहां से देखो ध्यान से, height on planet upon height on earth क्या हो जाएगा, एच इक्वल्स टू, यहाँ पर आपके पास में जो जीपी है वो जीपी किसके बराबर देगा अभी, GE upon two, GP बराबर कितना हो जाएगा GE upon two, GE upon two into कितना हो जाएगा आपके पास है जीई, जीई से जीई को कैंसिल आउट कर दो, तो एचपी बराबर कितना हो जाएगा आपके पास है टू टाइम्स ऑफ एच। तो एचपी बराबर क्या हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ एच, यानी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा। अभी समझ गए बात आप, क्वेश्चन नंबर 22 आपका यहाँ पे फिनिश होता है। आगे बढ़ते हैं इसके बाद में नेक्स्ट देखो ध्यान से, ये करेंगे the orbital speed of an artificial satellite very close to earth surface. यहां पर ये बोला जा रहा है, ध्यान से देखना, देखो वेरी क्लोज टू सरफेस, इसका मतलब ये हो जाएगा कि आपके पास में जो एच है वो लगभग कितना हो जाएगा आपके पास है जीरो, ठीक है ना। तो एच लगभग जीरो हो जाएगा, तो अपन जानते हैं कि स्मॉल आर इक्वल टू क्या होता है आर प्लस एच, और लगभग इसको अपन आर के बराबर ही लिख देंगे क्योंकि एच है वो तो जीरो के आसपास हो जाएगा बेटा। तो इसका क्या हो जाएगा आपके पास we not, we not का फॉर्मूला क्या होता है G M upon small R का रूट, या इसको अपन बोलेंगे G M upon small R को अपन क्या बोल सकते हैं कैपिटल आर प्लस एच, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बोलेंगे वी नॉट इक्वल टू ये देगा आपके पास है जी एम अपॉन आर का रूट हो जाएगा, और इसके बाद में V naught dash equal to क्या बन जाएगा आपके पास है G M upon R plus H. अब हाइट कितने देगी भी ध्यान से देखना, देखो हाइट इक्वल टू थ्री टाइम्स, तो आर प्लस थ्री आर कितना हो जाएगा आपके पास है फोर आर, तो इसको अपन क्या बोलेंगे one by two into G M by R को अपन क्या बोलेंगे वी नॉट, तो ये बन जाएगा आपके पास है zero point five times of V naught. Third option सीधा सीधा यहाँ पर अपना करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान से देखना। देखो ये कह रहा है satellite of mass m is circulating around the earth with constant angular velocity. If radius of the orbit is r naught and mass of the earth is m, the angular momentum about the center of earth is. भाई सीधी सी बात है, ये अपने पास में क्या बन जाएगी, इस प्रकार से अर्थ हो जाएगी, और इसके चारों तरफ इस प्रकार से ये क्या कर रहा है, ऑर्बिटिंग कर रहा है, और इसका मास है वो कितना देगा आपके पास m हो जाएगा, इसकी वेलोसिटी कितना देगी वी नॉट हो जाएगी, और यहाँ पे फिर उसके बाद में ये वाली जो डिस्टेंस है ये क्या हो जाएगी आपके पास स्मॉल आर हो जाएगी, और अपन ये जानते हैं कि स्मॉल आर इक्वल टू क्या होता है आपके पास आर प्लस एच होता है, एच क्या अभी बहुत कम है, वेरी क्लोज है, तो स्मॉल आर को अपन कैपिटल आर के बराबर बोल देंगे, ठीक है ना। और मतलब आर नॉट हो जाएगा, ये आर नॉट, आर नॉट बोलेंगे इसको अपन, ठीक है, क्योंकि इसकी जो रेडियस है वो कितना हो जाएगी आपके पास आर नॉट हो जाएगी अभी। इसका मास कितना हो जाएगा, एम हो जाएगा, इसका मास कितना भी स्मॉल एम है। तो इसका एंगुलर मोमेंटम अगर अपन बात करते हैं तो एल इक्वल टू कितना हो जाएगा आपके पास, एम we not into ये आपके पास आर नॉट हो जाएगा अभी। तो एम we not को अपन क्या बोल देंगे, we not को अपन लिख सकते हैं root of G M divided by ये आपके पास आर नॉट इंटू क्या हो जाएगा आपके पास आर नॉट हो जाएगा अभी। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, M root of G M R naught. तो small m into G capital M R naught, first option यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट जा रहा है अभी। एंगुलर मोमेंटम तो आप जानते हैं क्या होता है, एम वी आर के बराबर होता है एंगुलर मोमेंटम, ठीक है बेटा। चलो आगे, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट उदाहरण से, A satellite is moving with a constant speed v in circular orbit around the Earth. An object of mass m is ejected from the satellite such that it just escapes from the gravitational pull of the Earth. At the time of ejection, the kinetic energy of the object is. सबसे पहले ध्यान से देखना, देखो अगर वो घूम रहा है तो घूम रहा है तो इस पे अंदर की तरफ तो क्या लग रहा है अभी, घूम रहा है तो अंदर की तरफ तो लग रहा है इस पे क्या भाई, बाहर की तरफ तो लग रहा है M V square upon R, और अंदर की तरफ क्या लग रहा है G capital M small m divided by क्या हो जाएगा आपके पास आर स्क्वायर। यहां से आपके पास M V square equal to क्या हो जाएगा आपके पास है G capital M small m divided by R. और सबको मालूम है, ध्यान से देखना, देखो काइनेटिक एनर्जी है, वो काइनेटिक एनर्जी क्या देगा आपके पास हाफ एम वी स्क्वायर और इक्वल टू क्या बन जाएगा आपके पास है G capital M small m divided by two R आ जाएगा अभी, ठीक है। अब क्या करें ध्यान से देखना, देखो satellite is moving with a constant speed v, और ये तो इसकी काइनेटिक एनर्जी हो गई भी, ठीक है ना, और मास एम इज इजेक्ट। अब बात सुना भी, इसको अपने को क्या करना है, इजेक्ट करके इनफाइनाइट पर पहुंचाना है। तो काइनेटिक एनर्जी प्लस क्या देगा आपके पास है potential energy equal to zero कर दो, क्योंकि ध्यान से देखना, देखो इसको अपन ने इनफाइनाइट पर पहुंचा दिया। तो आपको ये पूछा जा रहा है, ध्यान से देखना, देखो at the time of ejection the kinetic energy of the object, तो काइनेटिक एनर्जी आपको कैलकुलेट करनी है। पोटेंशियल एनर्जी क्या देगी आपके पास में माइनस का G capital M small m divided by R, formula होता है minus G M one M two upon R होता है पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला। इक्वल टू क्या कर देंगे अपन, जीरो कर देंगे। तो यहां से आपके पास है काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या बन जाएगा G capital M small m divided by R. और इसके बाद इसको अपन इधर की तरफ ले जाएंगे, या दोनों से G capital M small m divided by R, ये किसके बराबर हो जाएगा एम वी स्क्वायर के बराबर हो जाएगा अभी, तो एम वी स्क्वायर के बराबर कर देंगे। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन अपना सीधा सीधा करेक्ट चला जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में नेक्स्ट उदाहरण से अगला क्वेश्चन कह रहा है कि a solid sphere of mass m and radius a is surrounded by a uniform concentric spherical shell of radius 2a and mass 2m. The gravitational field at a distance 3a from the center will be. लो जी क्या कह रहा है दोनों से, ये तो अपने पास हो जाएगा इस प्रकार से सॉलिड स्फीयर, ये तो सॉलिड स्फीयर हो गया अभी। इस सॉलिड स्फीयर का जो मास है वो कितना देगा आपके पास m, रेडियस कितना देगा आपके पास a, इसका मास कितना देगा आपके पास है टू एम, इसकी रेडियस कितने देगी अभी, इसकी रेडियस हो जाएगी आपके पास है टू ए। अब अपने को क्या करना है, एक पॉइंट पर अपने को फील्ड कैलकुलेट करना है, तो पॉइंट कहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, और यहाँ पर इसकी जो डिस्टेंस है वो आर बराबर कितना हो जाएगा आपके पास है थ्री हो जाएगा। तो अपन देख सकते हैं कि यहाँ पर इस पॉइंट पर जो है ई बराबर कितना हो जाएगा आपके पास है जी इंटू, अब इस पॉइंट के अंदर टोटल मास कितना भी एम प्लस टू एम बराबर थ्री एम, तो अपन बोलेंगे M plus two M G total mass upon यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस कितना देगी थ्री है, तो इसका स्क्वायर कितना देगा आपके पास नाइन ए स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको अपन बोलेंगे G M upon three A square, तो G M upon three A square यानी सेकंड ऑप्शन यहाँ पर अपना करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, चलिए इसके बाद में नेक्स्ट अगला अपन देखते हैं अभी। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 27, ये कह रहा है कि the ratio of the weights of a body on the earth surface to that of the surface of a planet is nine ratio four. The mass of the planet is one by ninth that of the earth. If r is the radius of earth, what is the radius of planet? ठीक है ना, दोनों की मास डेंसिटी सेम हो जाएगी। तो क्या बोल रहा है भाई, ध्यान से देखना, देखो मास और रेडियस की बात कर रहे हैं, तो ये आपके पास बन जाएगा, ध्यान से देखना, देखो weight on the earth surface upon weight on planet, M G E upon M G P. तो एम से एम को कैंसिल आउट कर दो तो जी ई अपॉन क्या हो जाएगा आपके पास है जी पी, जी ई बराबर क्या हो जाएगा आपके पास है G M E upon R E square, G M P upon R P square. तो ये क्या बन जाएगा, ध्यान से देखना, देखो एम ई अपॉन क्या हो जाएगा M P, R P upon R E का स्क्वायर। अब बात सुना, अब जो वेट्स है उनका रेशियो कितना हो जाएगा नाइन रेशियो फोर, तो जी ई अपॉन जी पी यही तो हो गया ना, तो जी ई अपॉन जी पी को अपन क्या बोलेंगे नाइन बाई फोर बोल देंगे। The mass of the planet is one by ninth, तो एम ई को अपन क्या बोलेंगे एम ई बोलेंगे, एम पी को अपन क्या बोलेंगे M E divided by nine, और इसके बाद ध्यान से देखना, देखो ये आपके पास में क्या देगा, R P upon R E, इसका स्क्वायर कर देंगे, एम ई से यहाँ पर एम ई को कैंसिल आउट कर देंगे, नाइन से अपन नाइन को कैंसिल आउट कर देंगे, फोर आ गया। तो यहाँ से आपके पास R P upon R E दोनों तरफ से रूट कर दोगे तो आपके पास में कितना देगा, फोर का रूट टू। तो यहाँ से आपके पास में ध्यान से देखना, देखो जो आर पी है वो किसके बराबर जाएगा, आर ई बाई टू के बराबर हो जाएगा। तो प्लेनेट की जो रेडियस है वो कितना हो जाएगी, आर बाई टू के बराबर हो जाएगी। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर अपना सीधा सीधा करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। और देखो बेटा अगला जो क्वेश्चन है वो Gravitation का लास्ट क्वेश्चन है। Planet A has mass m, radius r, planet B has half the mass and half the radius of planet B, planet A. If the escape velocity from the planet A, B, V A, V B, ये दे रखा आपको। सबसे पहले अपन बात करते हैं वी ई, एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है अभी, इसका फॉर्मूला था V E equal to two G M upon R का रूट हो जाएगा अभी। तो अपन बात करते हैं, ध्यान से देखना, देखो V A upon V B equal to root of G तो कैंसिल आउट देगा, ये देखा आपके पास एम ए अपॉन क्या देगा आपके पास M B R A R B. अब क्या बोल रहा है ध्यान से देखना, बी का जो मास है वो half, half the mass and half the radius B का, तो एम ए को अपन क्या बोलेंगे एम ए, और एम बी को अपन क्या बोल सकते हैं अभी एम ए बाई टू। और इसके बाद ध्यान से देखना, देखो आर ए को अपन क्या बोलेंगे आर ए, और आर बी को अपन क्या बोल सकते हैं, इसको अपन बोल सकते हैं R A divided by two आ जाएगा अभी, ठीक है। इसका अपन रूट कर देते हैं, तो यहाँ पर एम ए से अपन एम ए को कैंसिल आउट कर देंगे, आर ए से अपन आर ए को कैंसिल आउट कर देंगे, तो फिर उसके बाद यहाँ पर टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर देंगे, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास में, तो टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर देंगे ना, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास वन बाई वन आ जाएगा, वन बाई वन, और इसको अपन क्या बोलेंगे एन बाई फोर। तो सोल्व कर दोगे तो बेटा एन बराबर आपके पास फोर आ जाएगा सिंपली। तो एन बराबर फोर यानी आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट हो गया अभी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट होने का मतलब है कि Gravitation की बातें कंप्लीट हो चुकी है। अब अपन किसकी बात करने वाले हैं, SHM की बात करने वाले हैं अभी। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं अपन SHM का क्या कर रहा है, ध्यान से देखना। देखो बेटा ये कह रहा है कि particle starts SHM from the mean position, its amplitude is a and time period is t. At the time when its speed is half of maximum speed, its displacement y equals to। आपको ये बोला जा रहा है कि पार्टिकल की जो स्पीड है वो ध्यान से देखना, देखो मैक्सिमम स्पीड की आधी हो जाएगी। तो v को अपन क्या लिख सकते हैं, omega root of a square minus y square.
हाफ वी मैक्स क्या होता है आपके पास ए ओमेगा, ओमेगा से ओमेगा को उड़ा दो, टू आ जाएगा इधर की तरफ या ए बाई टू स्क्वायर कर दो, तो आपके पास आ जाएगा A square minus V square, इसको अपन बोलेंगे ए स्क्वायर बाई फोर, तो वाई स्क्वायर बराबर कितना देगा A square minus A square by four, क्या बन जाएगा आपके पास three A square by four, तो वाई इक्वल टू कितना देगा आपके पास root three A divided by two. Third option यहाँ पर अपना करेक्ट आ जाएगा अभी। चलिए बेटा इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अपना थर्टी क्या करे, Two simple harmonic motions are given by x1 equals to a1 a sin omega t plus a cos omega t and x2 equals to क्या हो जाएगा आपके पास a sin omega t plus a by root three cos omega t. The ratio of the amplitudes of first and second motion and the phase difference between them are respectively. सबसे पहली बात है कि जब से अपन बात करते हैं कि इसकी x1 की बात करते हैं, x1 तो बराबर क्या हो जाएगा आपके पास a sin omega t plus a cos omega t। तो मतलब ये हो गया कि जो फर्स्ट वाली है इसका इधर की तरफ भी कितना देगा a, इधर की तरफ भी कितना देगा आपके पास a, तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो इस प्रकार से आ जाएगा बीच में, और इसका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड कितना देगा आपके पास रूट टू ए, और यहाँ पर ये वाला जो एंगल है ये वाला एंगल कितना देगा आपके पास में फोर्टी फाइव, यानी पाई बाई फोर आ गया अभी। ये तो बात कर रहे हैं अपन किसकी एक्स वन की बात कर रहे हैं। अब दूसरे की बात करते हैं एक्स टू की बात करते हैं, तो एक्स टू इक्वल टू क्या देगा आपके पास a sine omega t plus a by root three cos omega t, ठीक है ना। तो देखते हैं ऐसे देखो ए साइन ओमेगा टी यानी इधर की तरफ क्या देगा इस प्रकार से ए, और इधर की तरफ क्या देगा आपके पास ए बाई रूट थ्री, इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो इस प्रकार से इधर की तरफ आ जाएगा, तो इधर की तरफ क्या बन जाएगा ध्यान से देखना, तो a square plus a by root three का स्क्वायर, तो क्या बन जाएगा आपके पास ए स्क्वायर बाई थ्री का रूट, तो a square plus a square by three, तो three a square plus a square four a square by three, तो इसको अपन क्या बोलेंगे टू ए डिवाइडेड बाई ये आपके पास रूट थ्री बन जाएगा अभी। ये वाला एंगल अगर अपन कैलकुलेट करते हैं तो क्या बन जाएगा ध्यान से देखना, देखो टेन अल्फा इक्वल टू क्या बन जाएगा a by root three upon a, तो tan tan alpha equal to क्या हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा थर्टी, और थर्टी को अपन क्या बोल सकते हैं पाई बाई सिक्स बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं पाई बाई सिक्स। तो अगर दोनों का आपको एम्पलीट्यूड निकालना है तो आपके पास में क्या हो जाएगा a one divided by a two equal to, तो पहले का एम्पलीट्यूड तो कितना देगा आपके पास root two a divided by ये हो जाएगा आपके पास टू ए अपॉन, इसको अपन बोलेंगे रूट थ्री बोल देंगे, सही बात। तो क्या बन जाएगा ए से अपन ए को कैंसिल आउट कर देंगे, तो ये आपके पास में क्या बन जाएगा रूट थ्री डिवाइडेड बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू। एक तो ये आ गया भाई। अब दोनों के बीच का अपने को क्या करना है अभी, फेज डिफरेंस कैलकुलेट करना है। तो फेज डिफरेंस तो ये हो गया पाई बाई फोर माइनस क्या हो जाएगा पाई बाई सिक्स। तो अपन बात करते हैं फाइव फेज डिफरेंस की बात करते हैं, तो क्या बन जाएगा आपके पास है फाइव बाई फोर माइनस क्या हो जाएगा आपके पास है पाई बाई सिक्स, एल से ले लो कितना देगा आपके पास है बारह, तो कितना देगा आपके पास है तीन पाई माइनस दो पाई, तो आंसर आपके पास आ जाएगा पाई बाई ट्वेल्व। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है भाई। एक्स एक्स वन इक्वल टू क्या देगा, A sine omega t plus A cos omega t. इधर की तरफ साइन होता है, इधर की तरफ कोस होता है, और दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा A one square plus A two square का रूट बन जाएगा अभी, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी हो चुका है फिनिश, और इसके बाद में बढ़ते हैं अपन आगे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपन, देखो ध्यान से, तो देखते हैं क्या कर रहा है question. Two simple harmonic motions are represented by the equations y1 equals to this one and y2 equals to this one. The phase difference between the velocity of particle 1 with respect to the velocity of particle 2. तो बात सुना अभी, यहाँ पर आपके पास जो v1 है वो क्या बन जाएगा dy1 upon D T. तो y1 आपके पास है ये रहा, इसका टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं तो क्या बन जाएगा अभी, ये हंड्रेड पाई आगे आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा आपके पास है टेन पाई, साइन का क्या होता है आपके पास है कॉस, इसको अपन बोलेंगे हंड्रेड पाई टी, और प्लस क्या बन जाएगा पाई बाई थ्री। इसी प्रकार से v two equals to d y upon d t, y two आपके पास है ये रहा हंड्रेड पाई, फिर आगे आ जाएगा तो क्या बन जाएगा आपके पास है टेन पाई, साइन को अपन क्या बोल सकते हैं, साइन का क्या होता है आपके पास माइनस का कॉस हंड्रेड पाई टी, ठीक है अभी। और माइनस कॉस को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, इसको अपन बोल सकते हैं ये बन जाएगा आपके पास है टेन पाई, ये कॉस है ना कॉस, तो इसको अपन क्या बोलेंगे भी, कॉस को अपन बोलेंगे माइनस का साइन होता है, ये माइनस का कॉस नहीं होता बेटा, तो ये बन जाएगा आपके पास है माइनस का साइन, तो टेन पाई माइनस का ये आपके पास है साइन, इसको अपन बोलेंगे ओमेगा टी। अब यहाँ पर आपके पास में दोनों से जो माइनस साइन है, इस माइनस साइन को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, इसको अपन बोल सकते हैं ये बन जाएगा आपके पास है टेन पाई, और इसको अपन बोल सकते हैं साइन ओमेगा टी प्लस क्या हो जाएगा आपके पास है पाई हो जाएगा। और इसको अपन क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखना, देखो ये बन जाएगा आपके पास है टेन पाई, और कॉस को अपन लिख सकते हैं साइन नाइन्टी प्लस थीटा से, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास है हंड्रेड Pi t plus pi by three और प्लस अपन क्या कर देंगे भी पाई बाई टू कर देंगे, ठीक है ना। कोस को मैं इस कोस को इस प्रकार से अपन साइन में कन्वर्ट कर देंगे। तो बात करते हैं अपन फेज डिफरेंस की बात करते हैं। तो पहले पार्टिकल की वेलोसिटी की जो फेज है वो तो ये बन जाएगी और दूसरे पार्टिकल की वेलोसिटी की जो फेज आपके पास है ये बन जाएगी, ठीक है ना। तो अपन क्या करते हैं, ध्यान से देखना, देखो फाइव वन में से फाइव टू को माइनस कर देते हैं। यहाँ पर हंड्रेड पाई टी से हंड्रेड पाई टी तो कैंसिल आउट बन जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा भाई, हंड्रेड पाई टी से तो आपका हंड्रेड पाई टी है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, ओमेगा हंड्रेड पाई है भाई, ठीक है ना, ये तो कैंसिल आउट हो गया। इसके बाद इसको अपन लिख सकते हैं pi by two plus pi by three, pi by two plus क्या देगा आपके पास है पाई बाई थ्री, और माइनस क्या देगा आपके पास में, माइनस बन जाएगा इस प्रकार से पाई, माइनस पाई हो जाएगा अभी। पाई को तो यहाँ पर अपन कॉमन ले लेते हैं, नीचे क्या देगा एलसीएम आपके पास है सिक्स आ जाएगा, ठीक है, ये सिक्स आ गया, तो इसको अपन क्या बोल देंगे थ्री, और इसके बाद में प्लस यहाँ पर टू, ठीक है ना, और माइनस क्या देगा आपके पास है सिक्स आ जाएगा। थ्री प्लस टू कितना देगा five, five minus six minus one, तो माइनस का पाई बाई सिक्स बन जाएगा अभी। तो इसको अपन बोलेंगे माइनस का पाई बाई सिक्स, यानी थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। यहाँ पर आपको जो डिफ्रेंसिएशन है वो करना आना चाहिए अभी, ठीक है। चलो बेटा अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि a particle performs simple harmonic motion with amplitude A, its speed is trebled at instant that it is at distance 2a by 3 from equilibrium position, the new amplitude of the motion is। सबसे पहले अपन बात करते हैं, आंसर देखना, देखो एट एक्स बराबर क्या देगा आपके पास है two A by three, speed निकालो तो v equal to क्या था आपके पास है omega root of A square minus X square, तो v equal to क्या देगा आपके पास omega root of A square minus X कितना देगा टू ए बाई थ्री, तो फोर ए स्क्वायर बाई क्या देगा आपके पास नाइन। तो यहाँ से आपके पास है v equal to omega root of nine A square minus four A square कितना देगा आपके पास है five A square divided by nine आ जाएगा। तो यहाँ से इसको अपन क्या लिख सकते हैं इक्वल टू ये बन जाएगा आपके पास में नाइन क्या देगा बाहर की तरफ आकर के थ्री बन जाएगा, तो ये देगा आपके पास root five A omega divided by three आ जाएगा अभी। तो यहाँ से आपके पास जो we dash है वो क्या देगा आपके पास है थ्री टाइम्स ऑफ we, तो इसका थ्री टाइम्स कर देंगे तो क्या बनेगा आपके पास रूट फाइव ए ओमेगा देगा।
भाई ओरिजिनल स्पीड तो आपके पास में ये आगे भी, भाई कुछ ही नहीं, मैंने x की value two A by three put कर दी तो मेरे पास में एक्चुअल स्पीड आ चुकी है, और इस स्पीड को आपने थ्री टाइम्स कर दिया, तो अब इसके बाद में इसका जो न्यू एम्पलीट्यूड है वो क्या बन जाएगा, तो v बराबर क्या देगा आपके पास omega root of A square. अब एम्पलीट्यूड चेंज हो जाएगा तो इसको अपन क्या बोलेंगे, A dash square minus X square, तो x कितना देगा टू ए बाई थ्री, तो इसको अपन क्या बोलेंगे भाई nine A square by four ही बोल देंगे। यहाँ पर ओमेगा से अपन क्या करेंगे, ओमेगा को कैंसिल आउट कर देंगे, दोनों तरफ से स्क्वायर कर देंगे तो क्या देगा आपके पास में five A square equal to root हट जाएगा तो ये बन जाएगा आपके पास ए डैश स्क्वायर माइनस, इसको अपन बोलेंगे nine A square by four, तो यहाँ से आपके पास हो जाएगा A dash square equal to, तो क्या बन जाएगा आपके पास में बताओ, सही तो किया ना अपन, nine A square by four है ना, तो nine A square by four होगा क्या, ये गलत कर दिया, four A square by nine होगा ना, टू ए बाई थ्री का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास है four A square by nine, तो इसको अपन बोल देंगे four A square by nine, ठीक है ना। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं अभी, ये बन जाएगा आपके पास में A A dash square minus minus क्या हो जाएगा आपके पास में फोर, माइनस हो जाएगा आपके पास में four A square by nine. तो यहाँ से आपके पास में क्या बन जाएगा A dash square equal to forty nine A square upon क्या हो जाएगा आपके पास नाइन। तो यहाँ से आपके पास जो ए डैश है वो ए डैश किसके बराबर हो जाएगा अभी seven A divided by three, तो seven A divided by three यानी थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट अपन ये कह रहा है कि the instantaneous displacement of a simple pendulum oscillator is given by a, its speed will be maximum at time t a time. तो स्पीड मैक्सिमम कहाँ पर होती है अभी, v है वो मैक्सिमम कहाँ पर होता है अभी, जब मीन पोजीशन होती है x बराबर जीरो और x बराबर क्या देगा आपके पास a cos omega t plus क्या देगा आपके पास है पाई बाई फोर, और इसको जीरो के बराबर कर देंगे तो जीरो होता है आपके पास है cos नाइन्टी यानी cos पाई बाई टू आ गया, ठीक है ना। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं अभी, cos पाई बाई टू आ जाएगा तो इसको अपन जीरो के वाले कर देंगे, तो यहाँ से आपके पास omega t plus pi by four equal to क्या बन जाएगा आपके पास में पाई बाई टू आ जाएगा। तो इसको अपन लिख सकते हैं omega t equal to pi by two minus pi by four, पाई बाई फोर आ जाएगा। तो t इक्वल टू कितना हो जाएगा आपके पास में पाई बाई फोर ओमेगा। तो t इक्वल टू कितना हो जाएगा आपके पास में pi by four times of omega. तो pi by four omega first option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है ना भाई। वेलोसिटी मैक्सिमम कब होती है? जब पार्टिकल कहां पर होता है? मीन पोजीशन पर होता है। समझ गए बात आप? आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो से क्या करें, ये कह रहा है कि a particle execute simple harmonic motion with an amplitude of 4 centimetre, ठीक है। At the mean position the velocity of the particle is 10 centimeter per second. The displacement of the particle from mean position uh, when its speed becomes 5 centimeter each. Mean position पर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी आपके पास में 10, तो v max बराबर क्या हो जाएगा आपके पास ए ओमेगा। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास में 10 ए, ए कितना देर का भी आपको यहाँ पे ए कितना देर का है 4 देर का है, तो ए आपको 4 देर का है, तो ए की जगह पर लिख देंगे 4 ओमेगा। तो यहाँ से ओमेगा इक्वल टू क्या देगा आपके पास में टेन बाई फोर आ जाएगा। अब आपको बोला जा रहा है किस पोजीशन पर इसकी जो वेलोसिटी है फाइव सेंटीमीटर पर सेकंड हो जाएगी, तो v इक्वल टू क्या हो जाएगा omega root of a square minus x square. तो v कितना देर का आपको फाइव देर का है, ओमेगा कितना देगा आपके पास है ten by four, root of a square, a कितना देगा फाइव, ए कितना देगा फोर, तो फोर का स्क्वायर कितना देगा आपके पास है सिक्सटीन माइनस क्या देगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से इसको अपन कैंसिल आउट कर देंगे फाइव, ये टेन, ये कितना देगा आपके पास है टू, ठीक है ना। ये आपके पास है टू और ये फोर, तो ये नीचे की तरफ क्या देगा आपके पास है टू आ जाएगा अभी, तो टू इधर की तरफ आ जाएगा, तो टू का स्क्वायर कितना देगा आपके पास है फोर इक्वल टू कितना देगा आपके पास है सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से आपके पास एक्स स्क्वायर बराबर कितना देगा सोलह माइनस चार इक्वल टू बारह, तो एक्स बराबर कितना देगा आपके पास में फोर इंटू थ्री का रूट, तो ये बन जाएगा आपके पास में कितना देगा two root of three centimetre. तो ये हो जाएगा आपके पास में two root three, two root three centimetre. Third option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर उसके बाद नेक्स्ट अपन। ये कह रहा है कि a particle executes linear simple harmonic motion with amplitude of 2 centimetre. When the particle is 1 centimetre from the mean position the magnitude of its velocity is equal to the its acceleration. यानी v बराबर क्या देगा आपके पास a, तो इक्वल्स टू कितना देगा omega root of a square minus क्या देगा एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू क्या देगा आपके पास ओमेगा स्क्वायर एक्स। एक ओमेगा से अपन क्या करेंगे, एक ओमेगा को कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहां से आपके पास में क्या बन जाएगा अभी a square minus x square equals to क्या देगा आपके पास एक्स स्क्वायर आ जाएगा, सॉरी ओमेगा एक्स आ जाएगा अभी।
इक्वल टू क्या देगा आपके पास ओमेगा एक्स। अब बात सुना भी, एम्पलीट्यूड तो कितना देगा आपके पास टू और एक्स कितना देगा वन हो देगा, तो टू का स्क्वायर फोर माइनस एक्स कितना देगा one equal to omega x कितना देगा आपके पास वन, तो ओमेगा इक्वल टू कितना देगा अभी फोर माइनस वन कितना देगा थ्री, और ओमेगा बराबर कितना देगा आपके पास टू पाई बाई टी, तो यहाँ से आपके पास टी इक्वल टू कितना देगा आपके पास टू पाई बाई थ्री आ जाएगा अभी। तो क्या बन जाएगा आपके पास टू पाई बाई थ्री। कुछ गड़बड़ हुआ, कुछ गड़बड़ हुआ क्या, चेक करते हैं देवदान से। दोनों तरफ से स्क्वायर कर देंगे तो ये आपके पास ओमेगा स्क्वायर एक्स स्क्वायर आएगा, ओमेगा स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा ये, ओमेगा स्क्वायर बराबर थ्री, ठीक है ना। तो ओमेगा स्क्वायर बराबर अगर आपके पास थ्री आ गया ना, तो ओमेगा बराबर कितना हो जाएगा आपके पास रूट थ्री, ओमेगा को अपन लिख सकते हैं टू पाई बाई टी, तो टी बराबर कितना हो जाएगा आपके पास two pi divided by root three, तो two pi by root three आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। आगे चलते हैं, इसके बाद में नेक्स्ट अपन अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या करें। A particle is executing a simple harmonic motion, its maximum acceleration is alpha and maximum velocity is beta. Time period. Maximum acceleration कितना देगा आपके पास अल्फा, तो a max equal to क्या देगा आपके पास ओमेगा स्क्वायर एक्स, एक्स की वैल्यू ए पुट कर देंगे। वी मैक्स बराबर क्या देगा आपके पास ए ओमेगा, ये तो अल्फा है और ये आपके पास में बीटा हो जाएगा, दोनों को एक दूसरे से डिवाइड कर देंगे, ओमेगा से ओमेगा, ए से ए काट देंगे, तो ये आपके पास ओमेगा इक्वल टू क्या देगा आपके पास अल्फा बाई बीटा, और ओमेगा को अपन क्या लिख सकते हैं टू पाई बाई टी, तो यहाँ से आपके पास है T equal to two pi beta upon alpha. Third option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अपन, देखो ध्यान से नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या करें। A body is executing simple harmonic motion at a displacement x, its potential energy is E1 and at a displacement y, its potential energy is E2. Then potential energy E at a displacement x plus y. भैया पोटेंशियल एनर्जी अपन जानते हैं E equals to क्या होता है हाफ के x square, E directly proportional to x square, तो x डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपके पास रूट ऑफ E आ जाएगा, तो आपके पास में से L equals to क्या जाएगा आपके पास x plus y, तो L को अपन क्या लिख सकते हैं root of E equals to x plus y, तो x को अपन क्या बोलेंगे, x के कोरस्पॉन्डिंग एनर्जी क्या देगी E1 और y के कोरस्पॉन्डिंग क्या देगी आपके पास E2, तो रूट E इक्वल्स टू क्या देगा root E one plus root E two, तो आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी।
चलिए बेटा आगे चलते हैं अपन, इसके बाद नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 38। A body of mass 1 kg is executing simple harmonic motion, its displacement at t second is given by, ये हो गया its maximum kinetic energy. तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ये होती है आपके पास हाफ के ए स्क्वायर, हाफ के, के को अपन क्या लिख सकते हैं अभी एम ओमेगा स्क्वायर इंटू क्या देगा आपके पास A square, half M, mass देगा आपको कितना भी 1, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा कितना देगा आपके पास बताओ, ये देगा आपके पास हंड्रेड, हंड्रेड हो गया, तो हंड्रेड का स्क्वायर कितना देगा आपके पास है ten to the power four, ठीक है ना। ए स्क्वायर, ए कितना देगा आपके पास है सिक्स सेंटीमीटर, तो स्क्वायर कर देंगे तो thirty six into ten to the power minus two, square कर दोगे तो माइनस फोर आ जाएगा। इसके बाद में टेन टू दी पावर फोर से ten to the power minus four को कैंसिल आउट कर दो, thirty six divided by two equal to कितना देगा आपके पास एटीन जूल, अठारह जूल आपका आंसर आ जाएगा। सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ गया अभी। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट अपन नेक्स्ट क्या कर रहा है देखो ध्यान से, यह कह रहा है sphere is made to oscillate about horizontal tangential axis, determine time period of oscillation. ये इस प्रकार से कोई भी एक स्फीयर है, इसको अपन ने क्या कर दिया इस प्रकार से, मतलब इस वाली एक्सिस के अबाउट इसको अपन ऑसिलेट करवा रहे हैं, तो इसके अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है seven M R square by five होता है, सबको मालूम है। और इसका सेंटर ऑफ मास यहां पर हो गया, और यहां से जो डिस्टेंस है एल किसके बराबर हो जाएगा, आर के बराबर हो जाएगा। अब सिंपली अपन जानते हैं टी इक्वल टू कितना था, two pi root of I S upon M G L. तो two pi root of I S की बात करते हैं, I S कितना देगा आपके पास है seven M R square by five, M G L कितना देगा R, two pi root of seven R upon five G. Third option यहां पर आपका सीधा सीधा करेक्ट हो जाएगा। अभी कंपाउंड पेंडुलम का क्वेश्चन है ये, आगे बढ़ते हैं। Simple pendulum of length L has energy E and amplitude A. The energies of the simple pendulum when the length is doubled but with same amplitude, when the amplitude और लेंथ की बात कर रहा है अभी, तो बात सुना अभी एनर्जी की बात करता है तो E इक्वल्स टू क्या होता है आपके पास, half K A square, half K को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, M omega square A square, half का हाफ एम। बात करते हैं अपन ओमेगा की बात करते हैं तो ओमेगा बराबर क्या होता है अभी, टी बराबर क्या होता है, two pi root of L by G होता है, तो ओमेगा बराबर क्या होता है अभी, जी बाई एल का रूट होता है। तो स्क्वायर कर दोगे तो क्या बन जाएगा आपके पास है, G square by L square into क्या हो जाएगा आपके पास, ए स्क्वायर हो जाएगा अभी, ठीक है ना, सॉरी जी बाई एल आ जाएगा अभी, जी बाई एल, ठीक है ना, ये बन जाएगा आपके पास है जी बाई एल, रूट हट जाएगा ना, इंटू ए स्क्वायर। तो यहां से आपके पास E directly proportional to A square divided by L आ जाएगा अभी, ठीक है। अब क्या करें से लेंथ को डबल कर दिया, एम्पलीट्यूड सेम है, तो लेंथ को डबल कर दोगे तो एनर्जी कितनी हो जाएगी, ई बाई टू। तो पहला ऑप्शन तो आपका आ जाएगा E by two. When the amplitude double but length same, length same है, एम्पलीट्यूड डबल, तो एनर्जी कितने देगी आपके पास, four times of E, E by two four E, E by two four E. Fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं देवदान से नेक्स्ट क्या करे। क्वेश्चन नंबर 41 क्या करे देवदान से, ये करे simple pendulum has a time period T in vacuum, its time period when it's completely immersed in a liquid of density 1/8 of the density of a material of the bob. सबसे पहली बात है कि T बराबर कितना होता है आपके पास है, 2 pi root of L by G. इसके बाद है T डैश इक्वल टू कितना हो जाएगा, 2 pi root of L upon G effective. G effective बराबर क्या होता है, G into one minus rho upon sigma. तो क्या बन जाएगा, ध्यान से देखना, देखो G into one minus liquid की डेंसिटी कितने देगी आपके पास, one by eight times of bob, तो इसको अपन बोलेंगे सेवन जी बाई एट आ जाएगा अभी। तो फिर उसके बाद में आपके पास जो टी डैश है वो कितना देगा, two pi root of L by G, G कितना देगा आपके पास है, सेवन जी बाई एट आ जाएगा अभी।
ठीक है। और इसके बाद में इसको अपन क्या बोल सकते हैं अभी, एट बाई सेवन का रूट और बाकी two pi root of L by G तो आपके पास टी आई गया अभी, तो root of eight by seven आ जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट चला जाएगा अभी। अब ध्यान से देखना, देखो अगर इस पेंडुलम को आप लिक्विड के अंदर इमर्ज कर देंगे तो इस स्थिति में इस पर नीचे की तरफ mg के अलावा ऊपर की तरफ एक बायोंट फोर्स भी लगेगा और इस बायोंट फोर्स की वजह से जो ग्रेविटी की इफेक्टिव वैल्यू है वो डिक्रीज हो जाएगी। समझ गए बात आप, ये बात हो गई भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन क्या कर रहा है ध्यान से। ये कर रहा है the ratio frequencies of two pendulums are two ratio three then their lengths are in ratio. देखो फ्रीक्वेंसी की अपन बात करते हैं तो क्या बनती है अभी फ्रीक्वेंसी एन इक्वल टू होता है आपके पास one by two pi root of G by L, ठीक है ना। तो एन इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा आपके पास में, रूट ऑफ एल। तो ध्यान से देखना, देखो या इसको अपन ऐसे भी बोल सकते हैं ना, L inversely proportional to one upon N square, तो L one by L two equal to N two by N one का स्क्वायर। तो फ्रीक्वेंसीज का रेशियो कितना हो जाएगा, टू रेशियो थ्री, तो स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास नाइन रेशियो फोर आ जाएगा ना। तो N two by N one कितना हो जाएगा आपके पास nine ratio four. Fourth option यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट आ जाएगा। सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन अभी, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर अपन देखते हैं फोर्टी थ्री क्या करें। Simple pendulum is executing simple harmonic motion with time period T, length को आपने 21% से इंक्रीज कर दिया भाई, लो जी, तो T directly proportional to root of L, T dash by T बराबर क्या देगा आपके पास में, root of L dash by L, तो टी डैश बाई क्या देगा आपके पास में, T equals to root of L dash by L. तो एल डैश कितना देगा आपके पास one point two one L divided by L, L से एल को कैंसिल आउट कर देंगे तो ये आपके पास वन पॉइंट टू वन, तो यहाँ से आपके पास टी डैश बराबर कितना देगा, सॉरी वन पॉइंट टू वन का रूट आ जाएगा जो कि कितना होता है वन पॉइंट वन होता है, तो वन पॉइंट वन इंटू टी, यानी जो टाइम पीरियड है वो ध्यान से देखना, देखो दस परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा, दस परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा, तो टेन परसेंट से इंक्रीज हो गया अभी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो ध्यान से क्या कर रहा है। Length of a simple pendulum is L and its maximum angular displacement is theta, then its maximum kinetic energy. ध्यान से देखना, देखो यहाँ पे आपने इस प्रकार से मतलब इसको कोई पेंडुलम है, यहाँ से इसको आप रिलीज करते हैं, और रिलीज कर दिया तो ये आपके पास है थीटा हो जाएगा, ये आपके पास एल हो जाएगा। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, एल कोस थीटा बोल सकते हैं। ये एच आ गया तो एच इक्वल टू कितना देगा आपके पास में, एच इक्वल टू क्या बन जाएगा भाई, H equal to L into one minus cos theta बन जाएगा भाई। और आपके पास में जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो क्या हो जाएगी आपके पास में, मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी के बराबर जाएगी एनर्जी कंजर्वेशन से, जो कि एम जी एच, एच को अपन बोलेंगे एल इंटू वन माइनस आपके पास में कोस थीटा। तो M G L into one minus cos theta, fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। समझ गए बात आप? तो चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं, अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं क्या कर रहा है से। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो, mass M is suspended by means of two coiled springs which have the same length, unstate condition, K1 K2 इनका स्प्रिंग कांस्टेंट है, पीरियड आपको कैलकुलेट करना है। तो ये तो आपके पास है K1 है, ये आपके पास है K2 है, दोनों एक दूसरे के पैरेलल में है, तो पैरेलल में अपन बोल सकते हैं कि Kp इक्वल टू क्या होता है K1 plus K2, और T बराबर कितना होता है two pi root of M by K net. तो M by के नेट क्या बन जाएगा, simple K one plus K two, M by K one plus K two, fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। समझ गए बात आप? आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट उदाहरण से क्या कर रहा है, यह कह रहा है कि the kinetic energy and potential energy of a particle executing SHM with amplitude A will be equal when its displacement is. Simple है भैया, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी को बराबर कर दो। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है half K A square minus X square, potential energy होती है आपके पास half K X square, K by two से के बाई टू को उड़ा दो, तो यहाँ से आपके पास A square minus X square equal to X square, तो यहाँ से आपके पास टू एक्स स्क्वायर बराबर क्या देगा आपके पास ए स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना देगा आपके पास A square divided by two, तो यहाँ से आपके पास जो एक्स है वो क्या देगा आपके पास A by root two. Third option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट देखो से क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि the mass M shows in the figure oscillates in simple harmonic motion with amplitude A, the amplitude of the point P is. देखो अगर अपन बात करते हैं यहाँ पर ये जो M है वो M तो ध्यान से देखना, देखो दोनों स्प्रिंग्स के साथ में ऑसिलेशन कर रहा है कि जो पॉइंट P है वो केवल और केवल फर्स्ट स्प्रिंग के साथ में ऑसिलेशन कर रहा है। तो यहाँ पर इस पॉइंट पर जो फोर्स और इस पॉइंट पर जो फोर्स है वो सेम होना चाहिए। तो आपके पास में जो F है, F बराबर क्या होता है के एक्स होता है, ये क्या होना चाहिए आपके पास में सेम होना चाहिए भाई। तो इस पॉइंट की अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पर के वन के टू दो स्प्रिंग जुड़ी हुई है सीरीज में, तो के वन के टू अपॉन क्या बन जाएगा K one plus K two, और इस m का जो एम्पलीट्यूड है वो कितना देगा a, x को अपन a बोल देंगे। इस पॉइंट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपके पास में केवल के वन जुड़ा हुआ है, एम्पलीट्यूड कितना देगा ए डैश हो जाएगा। तो यहाँ पर अपन के वन से क्या करेंगे, के वन को कैंसिल आउट कर देंगे। तो यहाँ से आपके पास जो ए डैश है वो ए डैश बराबर क्या हो जाएगा के टू ए अपॉन क्या हो जाएगा के वन प्लस के टू। तो ए डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा K two A upon K one plus K two. तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर उसके बाद में नेक्स्ट अपन, ये आपका क्वेश्चन नंबर 48 क्या कर रहा है ध्यान से, two masses m1 and m2 are suspended together by a massless spring of constant k. When the masses are in equilibrium, m1 is removed without uh, disturbing the system, the amplitude of oscillations. तो बात सुना भी, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं एम्पलीट्यूड। तो एम्पलीट्यूड बराबर क्या होता है आपके पास, ध्यान से देखना तो x, ये देखा आपके पास एक्सट्रीम माइनस क्या देखा आपके पास x mean. यहां से अपन इसको छोड़ा तो ये तो क्या हो जाएगा आपके पास एक्सट्रीम, और यहां पर क्या हो जाएगा आपके पास मीन हो जाएगा। ये एक्सट्रीम हो गया और ये आपके पास मीन हो गया। यहाँ पे ध्यान से देखना तो इस पे नीचे की तरफ क्या लग रहा है m1 plus m two into g, ऊपर की तरफ लग रहा है के एक्स लग रहा है। तो x कितना देगा आपके पास m one plus m two into g divided by k minus x mean को अपन क्या बोल सकते हैं अभी, मीन पे केवल और केवल आपके पास एम वन बचेगा, तो नीचे की तरफ तो क्या लग रहा है आपके पास m one g upon k. तो अगर अपन सॉल्व कर देंगे तो ये आपके पास हो जाएगा m two g divided by किया जाएगा अभी। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट आ जाएगा अभी। चलिए बेटा अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी नाइन, 49 देखते हैं अपन क्या करें। ये करें a mass of 4 kg suspended from a spring of constant 800 newton per metre execute simple harmonic oscillation. If the total energy of the oscillation is 4 joule, the maximum acceleration of the mass. तो बात सुना भी, अपन बात करते हैं टोटल एनर्जी आपको दे रखी है यहाँ पे कितनी होती है 4 जूल। तो टोटल एनर्जी क्या होती है, E इक्वल टू क्या होता है आपके पास हाफ के ए स्क्वायर, ठीक है। और यहां से अपन एक काम करते हैं, के की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। एम्पलीट्यूड थोड़ा ना दे रखा है, एम्पलीट्यूड एम्पलीट्यूड अपने को नहीं दे रखा है यहाँ पे, है ना। तो मास ही आपको दे रखा है, तो मास ले रखा है, तो के को अपन लिख सकते हैं हाफ, के को लिख देंगे m omega square into a square. तो ई कितना देगा four equals to half मास की बात करते हैं, मास कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। इसके बाद ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर, तो यहां से अपने को और कुछ दे रखा है क्या देखो ध्यान से। अच्छा स्प्रिंग कांस्टेंट दे रखा है ना सीधा सीधा, क्या आपको आठ सौ दे रखा है यार, स्प्रिंग कांस्टेंट आपको सीधा एट हंड्रेड दे रखा है। तो क्या देगा आपके पास, ई बराबर कितना देगा, फोर इक्वल टू हाफ, ये देखा आपके पास एट हंड्रेड इंटू ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर बराबर कितना देगा, eight by hundred, one by hundred आ जाएगा। तो ए बराबर कितना देगा आपके पास, वन बाई टेन आ जाएगा अभी। एफ इक्वल टू क्या देगा आपके पास है, के एक्स यानी K A equal to M A, तो ए इक्वल टू क्या देगा आपके पास है, के ए बाई एम आ जाएगा अभी। तो के कितना देगा आपके पास, आठ सौ, ए कितना देगा आपके पास, वन बाई टेन, एम कितना देगा आपके पास है, फोर, तो कितना देगा आपके पास है, ट्वेंटी। फोर्थ ऑप्शन यहां पर आपका सीधा सीधा करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है ना। यहां पर ये आपके पास एफ मैक्सिमम हो जाएगा, तो एक्स भी मैक्सिमम हो जाएगा, एक्स मैक्सिमम कितना हो जाएगा अभी, ए हो जाएगा, और ये आपके पास बन जाएगा ए मैक्सिमम आ जाएगा अभी। तो यहां से अपन क्या करेंगे, ए मैक्सिमम की वैल्यू कैलकुलेट कर देंगे। मैक्सिमम एक्सेलरेशन आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है बेटा। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं क्या कर रहा है देवदान से, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है ये। यहाँ पर देवदान से अपने पास दो स्प्रिंग्स है, दोनों स्प्रिंग्स का spring constant K one K two, time period क्या हो जाएगा टी वन टी टू, दोनों को अपन ने इस प्रकार से पैरेलल में जोड़ दिया, टाइम पीरियड अब आपको कैलकुलेट करना है अभी, ठीक है ना। तो चलो देखते हैं ध्यान से देखना, देखो ऐसा है, यहाँ पे क्या करते हैं अपन, सबसे पहले अपन जानते हैं कि टी इक्वल टू कितना होता है, two pi root of M by K. T equal to क्या होता है, two pi root of M by K होता है अभी। दोनों तरफ से स्क्वायर कर देंगे क्या देगा आपके पास है, T square equal to four pi square M by K, तो के इक्वल टू कितना देगा आपके पास, four pi square M upon T square, तो के इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या देगा आपके पास, टी स्क्वायर हो जाएगा। पैरेलल में अपन लिख सकते हैं K P equal to K one plus K two, तो इसको अपन बोलेंगे one by T square equal to one by T one square plus one by T two square हो जाएगा। तो टी माइनस टू बराबर कितना हो जाएगा आपके पास, T one minus two plus क्या देगा आपके पास, टी टू माइनस टू, यह देगा अभी। भाई के को अपन क्या लिख सकते हैं, वन बाई टी स्क्वायर लिख सकते हैं ना, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो चलो देखते हैं इसके बाद में अपन, तो देखिएगा ध्यान से देखो, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर था आपका ये फिफ्टी, तो फिफ्टी का क्या बन जाएगा अभी, टी माइनस टू, ये बन जाएगा फिर आपका फोर्थ ऑप्शन इसके अंदर क्या देगा, करेक्ट आ जाएगा।
फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा अभी इसके अंदर, समझ गए। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा आपके पास है क्वेश्चन नंबर 51, ठीक है। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखो ध्यान से, ये कह रहा है कि if a spring extends by x on loading then energy stored by the spring, T क्या है बाई टेंशन है और के क्या हो जाएगा, स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है ना। तो बात सुनना भी, देखो सबसे पहले अपन जानते हैं कि एफ इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपके पास है के एक्स, इसको तो अपन टी लिख देंगे। एनर्जी क्या हो जाएगी U equals to half K X square, ऊपर भी इसको अपन के से नीचे भी इसको अपन के से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा, ध्यान से देखना। देखो ये आपके पास बन जाएगा के एक्स का whole square upon two K, K X को अपन बोलेंगे टी, तो T square upon two K is the answer. तो T square upon two K second option अपना यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो ध्यान से क्या कर रहा है। Two particles execute SHM of same amplitude and frequency along the same straight line, they pass on one another when going to opposite directions and each time their displacement is half of their amplitude. तो बात सुनना भी ऐसा है कि जैसे मान के चलेगा ये आपके पास में कोई पाथ है जिस पर एस एच एम कर रहे हैं दोनों पार्टिकल्स, यहाँ पर तो आपके पास x बराबर जीरो, यहाँ पर आपके पास x बराबर क्या हो जाएगा a, यहाँ पर इस पॉइंट पर आपके पास x बराबर क्या हो जाएगा ए बाई टू। पहला पार्टिकल है वो तो जा रहा है इस प्रकार से इधर की तरफ और एक पार्टिकल इस प्रकार से जा रहा है इधर की तरफ। अब देखना ध्यान से देखो, एक तो मतलब मीन पोजीशन से एक्सट्रीम की तरफ जा रहा है, एक एक्सट्रीम से मीन की तरफ जा रहा है, दोनों के लिए x बराबर कितना हो जाएगा ए बाई टू जाएगा अभी, दोनों के लिए x बराबर क्या हो जाएगा ए बाई टू हो जाएगा। अपन जानते हैं कि x इक्वल टू क्या हो जाएगा आपके पास a sine omega t equal to क्या हो जाएगा x बराबर क्या हो जाएगा आपके पास ए बाई टू। तो यहाँ से आपके पास जो साइन ओमेगा टी है वो कितना देगा आपके पास वन बाई टू। तो वन बाई टू कब होता है जब ओमेगा टी कितना होता है अभी, एक तो होता है आपके पास है थर्टी डिग्री और एक कितना होता है आपके पास वन वन फिफ्टी डिग्री। तीस और एक सौ पचास पे साइन थीटा की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू होती है अभी। तो ये तो आपके पास हो जाएगा फर्स्ट पार्टिकल और ये हो जाएगा आपके पास है सेकेंड पार्टिकल। तो फर्स्ट पार्टिकल है ये फाइव वन और ये आपके पास है फाइव टू आ गया, और दोनों के बीच का फेज डिफरेंस निकालते हैं तो डेल्टा फाइव इक्वल्स टू क्या देगा five two minus five one equals to कितना देगा एक सौ पचास माइनस तीस इक्वल्स टू कितना देगा एक सौ बीस डिग्री। फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपन, तो अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 53।
यह कह रहा है कि a point mass is subjected to two simultaneous sinusoidal displacement in x direction, x1 equals to a sin omega t, x2 equals to क्या हो जाएगा आपके पास a sin omega t plus two pi by three, third आपके पास हो जाएगा b sin omega t plus क्या हो जाएगा आपके पास फाई हो जाएगा, ठीक है ना। तो value of b and phi ये आपको पूछा जा रहा है अभी यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं अपन, ध्यान से देखना। देखो सबसे पहले यहाँ पर x1 बराबर क्या देगा आपके पास a sin omega t, तो ये आपके पास x1 है, a लगा दो, और x2 बराबर क्या देगा आपके पास a sin omega t plus two pi by three यानी वन ट्वेंटी डिग्री, तो वन ट्वेंटी डिग्री मतलब इधर की तरफ ले लेंगे अपन, ये आपके पास हो जाएगा इस प्रकार से x2 और ये भी आपके पास a आ जाएगा। अगर इन दोनों का रिजल्टेंट अपन लेते हैं तो इन दोनों का रिजल्टेंट इस प्रकार से इधर की तरफ आ जाएगा, इन दोनों का रिजल्टेंट आ जाएगा इस प्रकार से इधर की तरफ, ठीक है। और ये कितना देगा आपके पास में, दोनों के बीच का angle one one eight one twenty, तो ये भी आपके पास ए ही आ जाएगा अभी। और ये वाला एंगल कितना देगा आपके पास में, तो सिक्सटी, तो इसको अपन बोलेंगे पाई बाई थ्री बोलेंगे, बीच में से निकलेगा ये। अब तीसरे वाला ध्यान से देखना, देखो वो क्या बन जाएगा आपके पास में, तीसरे वाला अगर अपन लगाते हैं तो थर्ड वाला किधर की तरफ लगाएंगे अपन, इस प्रकार से इधर की तरफ लगाना पड़ेगा अपने को थर्ड वाला, तब ये कंप्लीट रेस्ट में आ सकता है, मतलब आपको जीरो करना है। तो अगर ये आपके पास ए है तो ये भी कितना होना चाहिए, ए ही होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ए ही होना चाहिए। समझ गए बात आप, ये चीज होगी। और इसके बाद में यहां से लेकर के यहां तक की अगर अपन बात करते हैं तो ये कितना एंगल हो जाएगा भाई, ये वाला एंगल, इस वाले एंगल को अपन क्या बोलेंगे, फाई बोल देंगे। तो यहां से आपके पास जो फाई है वो फाई बराबर कितना हो जाएगा अभी, अगर अपन बात करते हैं यहां से यहां तक एंगल कितना हो जाएगा, पाई बाई थ्री प्लस ये कितना देगा आपके पास में वन एटी, तो क्या बन जाएगा अभी, इसको अपन बोल सकते हैं यहाँ पे भाई ये वाला एंगल कितना बन जाएगा, ये वाला एंगल आपके पास बन जाएगा कितना, one twenty plus one twenty equals to two forty, ठीक है ना। तो टू फोर्टी मतलब क्या बन जाएगा आपके पास में, फोर पाई बाई थ्री बन जाएगा ना, फोर पाई बाई थ्री बन जाएगा, ये वाला एंगल आ गया। तो आपके पास जो एक्स थ्री है वो क्या दे रखा है इस प्रकार से B sine omega t plus क्या देगा आपके पास है फाई, तो बी की वैल्यू किसके बराबर देगी आपके पास ए के बराबर, और फाई की वैल्यू कितना देगी आपके पास है फोर पाई बाई थ्री के बराबर बन जाएगा अभी, ठीक है ना, फोर पाई बाई थ्री। तो चलिए देखते हैं इसके बाद में अपन क्या आंसर अपना बैठ रहा है। तो A and four five by three second option सीधा सीधा आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी, सेकंड ऑप्शन करेक्ट आ गया। इसके बाद नेक्स्ट आगे चलते हैं अपन।
यह कह रहा है कि two simple pendulums whose lengths are 100 centimetre 120 centimetre are suspended by side by side, their bobs are pulled together and then released. After how many minimum oscillations of the longer pendulum will the two be in same phase, in phase again? तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, ध्यान से देखना, देखो यहाँ पर आपके पास है t इक्वल टू क्या होता है, two pi root of L by G. तो यहाँ से आपके पास है t directly proportional to root of L, तो T one upon T two equal to root of L यानी कितना देगा आपके पास हंड्रेड अपॉन वन ट्वेंटी वन। तो इसको अपन क्या बोलेंगे भी one upon one point two one, तो ये आपके पास one upon one point one बन जाएगा, यानी आपके पास टेन अपॉन इलेवन आ जाएगा अभी। समझ गए? अब बात सुना, अभी सेम फेज में होने का मतलब ये होता है कि पहले वाला जब एन वन चक्कर पूरे काट लेता है तो दूसरे वाला एन टू चक्कर पूरे काट लेता है। तो पहले वाले का एन वन चक्कर, एक चक्कर का टाइम टी वन बराबर दूसरे का एन टू, एक चक्कर का टाइम कितना देगा आपके पास है टी टू देगा। ये आपके पास है टोटल टाइम आ गया अभी। तो यहाँ से अपने पास N one upon N two equal to क्या बन जाएगा आपके पास है T two upon T one, और T two upon T one क्या बन जाएगा आपके पास इलेवन बाई टेन बन जाएगा, ठीक है ना। तो आपको बोला जा रहा है लॉन्गर, तो लॉन्गर कौन सा हो जाएगा अभी, दूसरे वाला। तो दूसरे वाला मतलब एन टू, तो एन टू कितना देगा आपके पास है दस आ जाएगा। तो आंसर क्या देगा दस, और एन वन क्या देगा ग्यारह। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका सीधा सीधा करेक्ट हो जाएगा अभी। चलिए बेटा इसके बाद में नेक्स्ट अपन बात करते हैं। देखो ध्यान से अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, पहले फोर्स की वजह से फोर बाई फाइव सेकंड, दूसरे की वजह से थ्री बाई फाइव सेकंड, दोनों फोर्स एक साथ अपन ने लगा दिए तो टाइम पीरियड वही फॉर्मूला लग जाएगा आपके पास में, one by T square equal to one by T one square plus one by T two square. पहला कितना देगा आपके पास में फोर बाई फाइव, सोलह अपॉन पच्चीस। दूसरा कितना देगा आपके पास में, तो ये देगा आपके पास है nine upon twenty five. LCM ले लेंगे तो कितना देगा आपके पास है सोलह इंटू नौ, और पच्चीस को अपन साइड में ले लेंगे, ये आपके पास है सिक्सटीन प्लस नाइन आ जाएगा। तो यह देगा आपके पास है twenty five into twenty five divided by sixteen into nine आ जाएगा। तो यहाँ से आपके पास है टी स्क्वायर इक्वल टू कितना देगा आपके पास है सोलह इंटू नौ अपॉन पच्चीस इंटू पच्चीस। तो यहाँ से आपके पास है टी बराबर four into three upon five into five, बारह अपॉन पच्चीस, सोल्व करने पर zero point four eight second आ जाएगा अभी। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा। सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है और ये फॉर्मूला अपन पहले डिराइव भी कर चुके हैं अभी, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट।
अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान से देखना। देखो ये कह रहा है a spring of force constant K is cut into two pieces such that one piece is double the other. तो एक तो आपके पास x हो जाएगा, एक आपके पास 2x हो जाएगा, और टोटल आपके पास कितना अभी 3x है। तो k इंटू एल बराबर कांस्टेंट होता है, सबको मालूम है। तो k इंटू फंडामेंटल स्प्रिंग की लेंथ 3x हो जाएगी, लॉन्ग पीस है उसकी लेंथ कितनी हो जाएगी 2x, तो के टू इंटू कितना हो जाएगा आपके पास 2x हो जाएगा। तो के टू बराबर कितना हो जाएगा आपके पास थ्री के बाई टू। ये लो जी। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, ध्यान से देखना, देखो क्या कह रहा है। Question number 57, Idle spring with spring constant K is hung from ceiling and block of mass m is attached to its lower end. The mass is released with the spring initially unstressed. Then the maximum extension in the spring is. ये आपके पास इस प्रकार से स्प्रिंग है, ये आपके पास m हो गया, नीचे की तरफ mg लग रहा है, ऊपर की तरफ इस पे क्या लग रहा है अभी x लग रहा है, नीचे की तरफ आपके पास mg इंटू डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा x, ये हो जाएगा वर्क डन बाई mg, और स्प्रिंग का वर्क डन कितना हो जाएगा आपके पास हाफ के एक्स स्क्वायर, ये नेट वर्क डन बराबर change in kinetic energy zero minus zero जाएगा। तो सोल्व कर दोगे तो x बराबर कितना हो जाएगा आपके पास two M G divided by K, two M G by K, second option आपका करेक्ट आ जाएगा। वर्क एनर्जी थ्योरम से इस क्वेश्चन को अपन ने सोल्व किया है, डायरेक्टली इसका जो रिजल्ट है वो भी आप याद रख सकते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर 58 क्या कर रहा है देवदान से, ये कह रहा है amplitude of damped oscillation becomes half in one minute. तो एक मिनट बाद में कितना देगा आपके पास बताओ, ए बराबर ए नॉट बाई टू। दो मिनट बाद में ए बराबर कितना देगा आपके पास, ए नॉट बाई टू है तो इसका बाई टू कर देंगे, हर एक मिनट बाद में आधा हो रहा है, तो तीन मिनट बाद में कितना देगा ए बराबर A naught divided by two two, इसका भी बाई टू कर देंगे, तो ए नॉट अपॉन टू की पावर थ्री आ जाएगा। तो बराबर क्या देगा आपके पास वन बाई एक्स आ जाएगा, यानी ए नॉट बाई एक्स, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा आपके पास टू की पावर थ्री आ जाएगा अभी, टू की पावर थ्री, सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी। ओके, इसके बाद नेक्स्ट अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं क्या करें। क्वेश्चन नंबर 59 है, क्या करें, simple pendulum has time period T one, the point of suspension is now move upward, upward ऊपर की तरफ जा रहा है, y equals to K T square, तो a बराबर कितना हो जाएगा आपके पास d square y upon d T square, K T square two K T, तो टू के टी का क्या हो जाएगा आपके पास टू के, टू का टू, के बराबर आपको वन दे रखा है, तो ये आपके पास हो जाएगा two metre per second square ऊपर की तरफ।
टी बराबर कितना देगा, टी वन बराबर कितना देगा आपके पास है two pi root of L by G, G कितना देगा दस। टी टू बराबर कितना देगा two pi root of L upon G effective, G effective देगा आपके पास है G plus A, two pi root of L upon G plus A, दस प्लस दो कितना देगा आपके पास है बारह। इसके बाद ध्यान से देखना, देखो T one square upon T two square, तो T one square upon T two square equal to क्या बन जाएगा, तो T one square upon T two square क्या बन जाएगा आपके पास है ट्वेल्व डिवाइडेड बाई क्या देगा आपके पास है टेन, तो इसको अपन क्या बोलेंगे सिक्स बाई फाइव बोल देंगे भाई, सिक्स बाई फाइव। तो ऑप्शन इसके मिस हो गए, तो सिक्स बाई फाइव वाला ऑप्शन अपन टिक कर देंगे, कोई सा भी जो भी ऑप्शन होगा भी आपका, ठीक है। तो चलिए बच्चों लास्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर सिक्सटी क्या कर रहा है, ध्यान से इस सिंपल पेंडुलम ऑसिलेटिंग टाइम पे टी दे रखा है, लिक्विड के अंदर इसको अपन इमर्स कर दिया जिसकी density one by sixteen of the material of the bob. तो फिर उसके बाद में चलो इसको अपन करते हैं, सोल्व करते हैं, टाइम पीरियड कितना हो देगा अब देखो ध्यान से, सबसे पहले time period T equal to क्या देगा आपके पास है two pi root of L upon G. अब टाइम पीरियड टी डैश बराबर कितना देगा two pi root of L upon G effective, G effective बराबर कितना देगा आपके पास है G into one minus rho upon sigma, तो जी इंटू क्या देगा आपके पास one minus one by sixteen आ जाएगा, तो इसको अपन बोलेंगे फिफ्टीन जी बाई सिक्सटीन आ जाएगा, तो बराबर क्या देगा two pi root of L upon G, तो कितना देगा आपके पास है फिफ्टीन जी बाई सिक्सटीन आ जाएगा, सोलह तो बाहर की तरफ आ जाएगा, तो फोर अपॉन रूट पंद्रह into two pi root of L by G, तो चार अपॉन रूट पंद्रह इंटू टी, ठीक है ना। तो कौन सा ऑप्शन आता है देखो ध्यान से करेक्ट, ये अपन चेक करते हैं, ये आ जाएगा आपका question four T upon root fifteen, first option आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा अभी, समझ गए। तो यहाँ पे देखते हैं ध्यान से अपन four T upon root fifteen, first option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा अभी, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। तो देखिए बच्चों कुल मिलाकर के अगर अपन बात करें इस DCM की, तो मैंने Gravitation और SHM के सिक्सटी क्वेश्चंस लिए थे, जिनमें से अट्ठाईस क्वेश्चंस तो Gravitation के थे, ऑलमोस्ट हर टॉपिक के अपने क्वेश्चंस यहाँ पे कवर किए हैं और फिर उसके बाद में थर्टी टू क्वेश्चंस हैं वो एस एच एम के हैं, ठीक है ना। तो एस एच एम की भी हर टॉपिक अपन चाहे स्प्रिंग पेंडुलम है, चाहे अपने फिजिकल पेंडुलम है, कंपाउंड पेंडुलम है, चाहे अपने सिंपल पेंडुलम है, चाहे अपने वेलोसिटी एक्सेलरेशन, उन सब की अपने फोर्स कांस्टेंट वगैरह सब की अपने यहाँ पे बातें की है भाई, ठीक है बच्चों। तो उम्मीद करता हूँ ये DCM आपका बहुत अच्छा रहा होगा और आप DCM के जो पेपर सब बहुत अच्छे से आप दे रहे होंगे। इससे पहले आपने फिजिक्स इको अच्छे से दिया होगा, इसके बाद DCM, फिजिक्स इको और फिजिक्स DCM ये दोनों मिलाकर के आपकी कंप्लीट फिजिक्स उसको कवर करती है भी। अगर इनको आपने अच्छे से कर लिया तो फिर उसके बाद में आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। ऑलमोस्ट सारे के सारे जो टॉपिक्स है वो आपके कवर हो जाएंगे अभी। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं फिर कभी अपन। आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, ठीक है।